ओके तो नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में। ये चेहरे का नूर देख रहे हैं आप, ये बढ़ते ही जाएगा जैसे जैसे चैप्टर्स और बढ़ते जाएंगे। म्यूचुअल फंड से अपन लोग ने स्टार्ट किया, ओके ओके चैप्टर, ना बहुत डिफिकल्ट ना बहुत इजी, ठीक है। एंड में आते आते कुछ सम्स आए, कुछ कॉन्सेप्ट्स आए जिन्होंने अपना एक अच्छा लेवल टेस्ट किया, चेक किया, and we managed it very very fruitfully. Just आपको एक बात बता दूं कि आप लोग म्यूचुअल फंड्स के टेस्ट का तैयारी करना चालू कर दो। जी हाँ, मैं आप लोग का टेस्ट कभी भी ले सकता हूं, so you have to be prepared. So आज से फॉर एग्जांपल मंडे है, तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे तीन दिन दे रहा हूं मैं तुम लोग को तुम्हारा सेल्फ स्टडी के लिए। फिर मैं मेरा टेस्ट कभी भी अनाउंस करूंगा, तुम्हारे को देना है। Yes, preferably it will be on a Sunday. So आप लोग अभी के लिए ऐसा अज्यूम कर सकते हो, प्रिपेयर कर सकते हो उस हिसाब से कि सर संडे को टेस्ट लेंगे, no problems. Alright guys, but अच्छी तरह से करना है एंड, uh, मजे से I am sure will be able to manage it. बोलो ओके ओके सर, तो तैयारी चालू कर दीजिए। दूसरा चीज जो मेरे को आप लोगों को बोलना है वो है दैट अब ये वाला जो चैप्टर है, this is extremely important chapter. For some reasons people find it challenging. I can assure none of my students should will ever say that for this chapter. ठीक है, सो आग लगा देंगे। सर म्यूचुअल फंड की मैजिक बुक की पीडीएफ भी भेज दो, will surely, uh, upload it on the Google Drive, तो वहां से तुम लोग उसको रेफर कर सकते हो। ठीक है, सो अप टू you. हाँ, अब इस चैप्टर में बतेरे बतेरे एज इन बहुत सारे फॉर्मूलाज हैं, बहुत सारे, ठीक है। And that is where students को ये थोड़ा सा वो लोग बैकफुट पे रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि यार फॉर्मूला लर्न करना है, फॉर्मूला लर्न करना है तो याद नहीं होता है, इतने सारे फॉर्मूलाज है। सो that is where, क्या बोल रहा हूं मैं, अपना जो तरीका है वो अपन यूज करेंगे। क्या है अपना तरीका? एग्जाम्पल से कॉन्सेप्ट डिराइव कर देंगे, पता भी नहीं चलेगा। ओ, एग्जाम्पल के थ्रू कॉन्सेप्ट डिराइव होगा तो पता चलेगा, अच्छा ओ ऐसा, और फिर बाद में we will take it forward to the sums level. So इसी चीज को कंटिन्यू करेंगे and I can assure you by the end of this chapter also every formula will be on the tip of your tongue. एक एक जो एएफएम के मैजिक बुक में आपको, अ, मैंने पोर्टफोलियो में फॉर्मूलाज डाला है, सारे के सारे आप लोग सॉल्व कर पाओगे। बस म्यूचुअल फंड्स का ही लेवल, इनफैक्ट उससे अब अपना वाइब मैच हो गया है तो और एक लेवल ऊपर जाएंगे। फिर पोर्टफोलियो के बाद है वैल्यूएशन, फिर बाद में है फॉरेक्स। तो मतलब आप समझो यार, अपन लोग नेक्स्ट लेवल पे जाते ही जाएंगे, जाते ही जाएंगे।
All right, okay, so portfolio management का मतलब क्या है? नाम से तो समझ में आ रहा है क्या कि portfolio को मैनेज करना। मैं आपको बता दूं कि बॉस, जब आप चार्टर्ड बनेंगे ना, तो one of the things, if stock market excites you, if finance excites you, this is one field which is highly untapped by the chartereds. क्या हो गया पता है क्या? अभी सुनो, मैं तुम लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, और मुझे यहाँ पे जो लाइव देख रहे हैं गूगल ड्राइव पे, तुम्हारे में से मुझे कोई एक मेरा बच्चा चाहिए जो कल उठ के एक बड़ी कंपनी का फंड मैनेजर बनेगा। समझ रहे हो? बहुत हो गया ऑडिट टैक्स, ऑडिट टैक्स गए जमाने, अब वो यार ट्रेडिशनल ऑडिट टैक्स में जाने के। जाओ यार, ना नहीं बोलता हूं मैं, ठीक है, but let us as chartereds think beyond that as well, ठीक है। अब जो नॉलेज तुम लोग को मिल रहा है, ये एडवांस्ड लेवल का फाइनेंशियल नॉलेज मिल रहा है तुम लोग को, ठीक है। मैं तो हुई तुम्हारे साथ रहने ही वाला हूं जिंदगी भर के लिए। तो that is where why not think of making a career in finance. I did it probably 10-15 साल पहले मैंने फाइनेंस में अपना करियर बनाना स्टार्ट किया बाय ज्वाइनिंग जेपी मॉर्गन, जब मेरे सारे friends, you will not believe, were going to big four. आज की तारीख में तो चलो फिर भी एक अवेयरनेस है फाइनेंस का, तो आप लोग सोचो 15 साल पहले तो बॉस बिग फोर में जाना ही बड़ी बात थी। तो all my friends were joining big four और प्रॉबेबली सम इंडस्ट्री। जब मैंने मेरे फ्रेंड्स लोग को बोला कि आ, यार मैं जेपी मॉर्गन ज्वाइन कर रहा हूं, तो उनका इंस्टेंट रिएक्शन था, अरे वो तो फाइनेंस फील्ड है। मैं बोला हाँ, मैं असेट मैनेजमेंट या इन्वेस्टमेंट बैंकिंग ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो उन्होंने बोला उधर तो एमबीए और सीएफए ऐसे लोग जाते हैं। बोला भाई देख जाते होंगे, but I want to be a part of that. And that is where I started my journey with a lot of no, lot of people said me अरे भाई बिग फोर में जा, बिग फोर में तेरे को मिल रहा है तो ईवाई पीडब्ल्यूसी है वो। मैं बोला यार मेरे को ट्रेडिशनल प्रैक्टिस में फ्रैंकली स्पीकिंग नहीं जाना है। ये मेरा थॉट प्रोसेस बहुत क्लियर था। तो अगर मैं प्रॉबेबली अ डेकेड बैक ये कर रहा हूं, तो आज तो यार काफी चीजें एक्सेसिबिलिटी है, राइट? सो प्लीज तुम लोग भी ये फाइनेंस के फील्ड में अपना करियर बनाने का सोचो। Do we have any people who who probably are even thinking in that lines? तो मैं तुम लोग को उस तरह से ट्रेन भी करूंगा अभी से ही, भले ही थ्रू लेक्चर्स, बट मैं उस हिसाब से ट्रेन करूंगा। या तुम्हारे को लगता है नहीं नहीं सर, या तो मैं ऑडिट में जाऊंगा या डायरेक्ट टैक्स में जाऊंगा या जीएसटी में जाऊंगा, इन तीन के अलावा सर मेरे को कुछ नहीं जमता है, तो ठीक है, तुम्हारा प्रॉबेबली थोड़ा ट्रेडिशनल माइंडसेट है, I I really respect that, but मुझे ऐसा लगता है कि अब आने वाले जो चार्टर्ड्स है, let let people be known, you know, let people know us that yes finance के भी ये लोग उतने ही धुरंधर है जितने ऑडिट या टैक्सेशन के हैं। ये मेरी इच्छा है, या जीएसटी के, ये मेरी इच्छा है। Let's see how how it it works up. So on that note, what is that portfolio manager going to do? Sir अगर ये चीज एक्साइटिंग है तो ये है क्या जो हर कोई प्रॉबेबली बनना चाहेगा, या what is the scope? Scope wise तो मैं आपको बोल दूं भाई साहब, अनलिमिटेड स्कोप है इसमें, ठीक है। नाउ तुम लोग ने जीरोधा का नाम सुना है, जीरोधा, ठीक है। It started as a broking firm and is now converting itself into a asset management company. तो अब क्या करेंगे ये लोग, HNIs, high net worth individuals, and ultra HNIs, ultra high net worth individuals, उन लोगों से पैसा लेंगे और उनका पैसा मैनेज करेंगे, ठीक है। So it is like your finance का डॉक्टर इज हमारा portfolio manager. यस सर, ये सेक्टर भी एक्सप्लोर करना है, अरे याहू मजा आ जाएगा तुम लोगों को करने में। बट अभी I know majority public अभी भी वो ऑडिट टैक्स के माइंडसेट से ही है, उनका दिमाग में ये सेट नहीं होता है कि फाइनेंस में भी करियर बनाया जा सकता है। करियर छोड़ो छोड़ो, sky is the limit is what I will say for now. So that is where this chapter plays such a important role. Boss, आज की तारीख में आ, इंडिया, देखो मैं भी ना तुम लोग को एक डेमोग्राफी समझाता हूं, ध्यान से उसको समझने की कोशिश करना, ठीक है। इंडिया को आजाद हुए हुए, फ्रीडम हुए मिले हुए हो गए 1947 में अपने को फ्रीडम मिला था। प्रॉबेबली अगर मैं बोलता हूं कि India is now very soon going to touch you know 80th year of its independence, तो जब कोई भी कंट्री इनिशियली इंडिपेंडेंट होता है ना, तो at that point in time there are a lot of hardships that it faces, because आपको किसी और ने 100 साल तक रूल किया हुआ है, तो अब वो जा रहे हैं, तो वो जब जाएंगे ना तो वो आपको खोखला करके जाएंगे। एंड इंडिया के साथ भी यही हुआ था, इंडिया को भी वो लोग खोखला करके गए थे, फिजिकली, मेंटली एंड फाइनेंशियली, तीनों तरह से हर एक कंट्री जहां पे उन्होंने रूल किया है, they exploited it to the core. तो 1947 वाला जो जनरेशन है उनको अपने बेसिक नीड्स के लिए स्ट्रगल करना पड़ा था। फिर बाद में जो जनरेशन आया वो थोड़ा सा एक लेवल ऊपर आया, जिसने बोला कि भाई ठीक है चलो बेसिक नीड पे थोड़ा सा बेटर। फिर बाद में एक जनरेशन आया which got at least the basic facilities. आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को पूछोगे तो उनके पास बेसिक फैसिलिटीज भी नहीं था, उनको बेसिक फैसिलिटीज के लिए भी बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी, जो शायद पेरेंट्स को बेसिक के लिए नहीं एक लेवल ऊपर था, अपन उससे और एक लेवल थोड़ा ऊपर है। आने वाला जनरेशन और एक लेवल ऊपर होगा कि भाई चलो अपने घर पे एक छत तो है, कि एक छत तो होगी या प्रॉबेबली एक अरेंजमेंट हो जाएगा। सो उससे क्या होगा पता है क्या, that now the amount of money that you are going to get when you become professional, basic needs के लिए आपको खर्चा करने का जरूरत नहीं है, that would have been taken care of. अब आप एक लेवल ऊपर जाएंगे और उसके बाद भी आपके पास एक अच्छा खासा सरप्लस मनी बचेगा।
आप ऐसा ही एक जनरेशन है पूरा इंडिया का जो आने वाले दस साल में रेडी होने वाला है, जिसके पास अच्छा खासा सरप्लस मनी बचने वाला है। अब आदमी के पास अगर सरप्लस मनी बचेगा तो वो करेगा क्या? बराबर है, पहले वो डालते थे फिक्स डिपॉजिट में, बट अब वो जमाना गया। So they will now start exploring for opportunities in other markets, in a bond market और इक्विटी मार्केट। जब उसको वो इक्विटी मार्केट में जाना है, बट उसको पता है कि उसमें रिटर्न अच्छा मिलता है, म्यूचुअल फंड रिटर्न अच्छा देगा, बट उसको ये एक डर है कि यार मेरे को तो इसको मैनेज करना आता ही नहीं है, मेरे को तो पता ही नहीं इक्विटी के बारे में, म्यूचुअल फंड के बारे में, तो मुझे इसमें इन्वेस्ट करना है मेरा सरप्लस मनी, बट मैं करूं कैसे, मुझे नॉलेज ही नहीं है। एंड बस उधर ही ये ब्रिज आएगा जहां पे एक finance professional will ensure that he is taking care of that surplus money, and for managing that portfolio he is going to get PMS, Portfolio Management Service fees, and that is going to be a future role of a chartered. Are you ready to embrace that new role? समझ में आया तुम लोग को? सो PORTFOLIO MANAGEMENT मतलब ये नहीं कि मेरा एक पोर्टफोलियो है, मेरे पास पंद्रह कंपनी है, मेरे पोर्टफोलियो को मैं मैनेज करता हूं। That is not PORTFOLIO MANAGEMENT. दूसरे के पोर्टफोलियो का जब आप मैनेज करना चालू करोगे for your expertise fees, boss, तब आप कहलाओगे क्या? PORTFOLIO MANAGER. समझ में आया? ओके, दीपक कुमार जैन बोल रहे sir I have a portfolio of 28 company share. Very good. अब उसको एनालाइज करना, अब जब मैं पढ़ाऊंगा ना चीजें तो उसको एनालाइज करना कि तेरा वो पोर्टफोलियो सही है, गलत है, क्या है, everything. So that is where boss एक बहुत बड़ा गैप है। पब्लिक के पास पैसा है, यस, महीने का पच्चीस हजार भी अगर एक्स्ट्रा, मैं तुम लोग को एक छोटा सा एग्जांपल वापस से देता हूं। से आज तुम लोग आर्टिकलशिप में शायद five thousand six thousand rupees max कमा रहे हो। जब तुम प्रोफेशनल बन जाओगे, which is probably maximum one year from now, for some six months from now, आप कमाना चालू करोगे minimum seventy five to eighty thousand per month. अब आपको भी पता है यार, अपन सब मिडिल क्लास वाले लोग हैं यार, तो सेवेंटी फाइव एट्टी थाउजेंड अगर अपन लोग है कमा रहे हैं, अपना पच्चीस तीस हजार में खर्चा निकल जाएगा। मैं बोलता हूं लो हायर साइड पे चालीस हजार में खर्चा निकल जाएगा, तो भी महीने का चालीस हजार एक्स्ट्रा बचेगा। करोगे क्या उसका? Obviously you will have to find avenues where you can create your own portfolio. जब आप नए नए चार्टर्ड बने हो और आप चालीस हजार रुपया महीने का बचा पा रहे हो, आप सोचो ऐसे कितने सारे लोग हैं जो आपसे कई ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है और उनको भी तो अपना पोर्टफोलियो बनाना है जो महीने का चालीस से कई ज्यादा you know गिव दे सकते हैं अपना आपका portfolio बनाने के लिए। And that is where they are looking for professionals, the finance professionals. और उसमें एक डिग्री है CFA, for example international CFA, कि भाई चलो एक मान है, बट वो इंटरनेशनल लेवल का है, समझ रहे हो। सो इंडिया का बंदा अपने को चाहिए, खाली international CFA will not have a value as compare to a CA CFA. तो अपन वो डायरेक्शन में सोचना चालू करेंगे तो एक एक लेवल ऊपर जाएँगे। That's what I want from each one of you. तो कल उठ के अगर आप पोर्टफोलियो मैनेजर बनते हो, you are able to manage the portfolio for a lot of clients. तो जैसे ऑडिट और टैक्स का क्लाइंटेल बनता है, सेम वे में फाइनेंशियल मैनेजमेंट या portfolio management का आपका क्लाइंटेल बनेगा। And that's where you will be able to earn a good amount of portfolio management service fees, and it is only going to grow bigger and better. समझ रहे हो तुम लोग? रोल ही नहीं पता होता है लोगों को इसका, and that is where a big big problem happens. ठीक है, तो अब प्लीज इस डायरेक्शन में भी सोचना, आपका भाई तो है ही खड़ा आपके लिए इस चीज को लेके, ठीक है। इसी portfolio ज्ञान को लेकर भी मैं काफी सारा चीजें, अ, शेयर भी करते रहूँगा तुम लोग को व्हाट्सएप ग्रुप पे भी and everywhere. And, uh, let's see यार, एज I told you, आज मैं अनाउंस कर रहा हूँ that probably 10 years, 12 years down the line, I want my student to be a fund manager of a big asset management company. और उसका एक मैसेज या कॉल आना चाहिए that sir अपना बैच में जो पढ़े थे ना अपन एएफएम में, सर वो सब चीज काम आ रहा है, मैं प्रैक्टिकली अप्लाई कर रहा हूँ। मतलब that would be the real guru dakshina that I will ever want. But ऐसा ना हो कि चार्टर्ड बनने के बाद तुम भूल जाओ, तुम बोलोगे चल भाई तू भी चार्टर्ड हम भी चार्टर्ड, क्या हो गया, चलो चलो निकलो, अब हम बड़े फंड मैनेजर बन गए, कौन संकल्प, कौन संकल्प सर, चलो चलो वटा। तो प्लीज ऐसा मत करना है, याद रखना नाचीज को, है कि नहीं। सो, वैसा सीन होना चाहिए। क्या बोलते हो? portfolio manager क्या है आप लोग को इनडायरेक्टली मैंने बता दिया है, समझ रहे आप, समझ रहे, समझ रहे? हाँ, थोड़ा सा मुझे भी वीडियो में लैग लग रहा है, it's okay, manage कर लो। अभी मेरा टीम आएगा, टेक्निकल टीम, उसको मैं दिखा दूँगा, तो होपफुली, अ, वो ठीक कर देंगे उसको। पर भावनाओं को समझो, भावना इंपॉर्टेंट है, right. So I I don't know, मेरे को भी दिख रहा है वो कि थोड़ा सा एक लैग है, एक दो, दो सेकंड का लैग दिख रहा है, it's okay, it's okay, ठीक है। सो कौन बनना चाहेगा आप लोगों में से वो पोर्टफोलियो मैनेजर जो मुझे 10 साल बाद मैसेज करेगा? आज उसको फोकस करना है इस चीज के ऊपर। किस चीज के ऊपर? जो आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ, and that is the financial manager. ठीक है, you are going to be the financial manager. And, and, and let me tell you, when you become the financial manager, see, end of the day it is a simple thing. People have surplus money. मेरा पैसा पड़े पड़े बढ़ने नहीं वाला है, ठीक है। एक कहावत है, तुम लोग ने सुनी है कि नहीं, I don't know.
You will be able to create wealth only when your money is multiplying when you are sleeping. मतलब वो नाइन टू सिक्स के जॉब में साठ हजार, अस्सी हजार, लाख रुपया, दो लाख रुपया, तीन लाख रुपया महीना, उससे ज्यादा नहीं कमा पाओगे। वो नाइन टू सिक्स के जॉब में जो मेहनत कर रहे हो नौ घंटा, उससे जो लिमिटेड पैसा है वही आने वाला है। बट जब आप सो रहे हो और आपका वो पैसा इन फॉर्म ऑफ रिटर्न बढ़ रहा है, that is going to create the wealth, that is going to create the real wealth. And आप लोगों के लिए अच्छा है कि there is somebody who is there to guide you. मैं आपको बताऊंगा कहां पे अभी से इन्वेस्टमेंट करना चालू चाहिए एंड ऑल ऑफ that, जो प्रॉबेबली मैंने मिस कर दिया, अब मुझे लगता है यार शिट इसमें इन्वेस्ट कर दिया होता है या यहाँ पे डाल दिया होता आज से दस साल पहले तो क्या सही चीज हो गई होती। So all of that will be shared with you. Apply करना, एग्जीक्यूट करना इज इन योर हैंड. जितना अच्छी तरह से अपन उसको करेंगे उतना मजा आएगा। सो, एक portfolio बनाना है, ठीक है, एक, एक फाइनेंशियल मैनेज करना है, and that is what we are going to learn and understand in this chapter, जहां पे फोकस होगा मेनली ऑन इक्विटी शेयर्स। अब अगर मैं आपको बोलता हूं कि समझो एक बेसिक लेवल का अंडरस्टैंडिंग के साथ, अब तो सबको आंसर देना है, ध्यान से सुनना। एक बेसिक लेवल के अंडरस्टैंडिंग के साथ अब तक तुम लोग भी, अ, फाइनेंस में थोड़ा बहुत तो आइडिया है तुम लोग को। अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आता है, देन इन दैट केस, या मैं आपको ऐसा सोचो कि मैं आपका क्लाइंट बन के आ रहा हूं, मैं एक इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूं या मुझे फाइनेंस का कुछ नॉलेज नहीं, बट मेरे पास बहुत सारा पैसा है, मैं आपके पास आता हूं और बोलता हूं कि यार सुनना, मेरे पास बहुत सारा पैसा है, मैं पैसा कहां कहां पे इन्वेस्ट कर सकता हूं, ये मुझे तुम लोग से समझना है, तो तुम लोग को मुझे बताना है अभी वेयर आर द एवेन्यूज या वेरियस टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट और asset classes where you can do investment for your client. जरूरी नहीं है एक आप इक्विटी शेयर्स ही बोलो, जो भी अवेलेबल चीजें हैं जो आपको लगता है can be invested by a portfolio manager. I am giving you all two minutes, everybody has to answer. Come on, start. चलो देखते हैं इनके आंसर्स क्या आए हैं, देखते हैं इनके आंसर्स क्या आए हैं। Let's see.
Very nice, very nice. अब मैं एक एक करके लिख रहा हूं, थोड़ा सा आराम आराम से लिखते जाता हूं, बहुत ज्यादा तुम लोग ने ज्ञान पेल दिया है मेरे को ही। बोलो वेरियस, तुम लोग साथ साथ में लिखने जा, लिखते जाना, मैं टाइम नहीं देने वाला हूं, पहले ही बोल रहा हूं तुम लोग को। Various type of investments, various types of investments, ठीक है। पहला जो इधर मेरे को दिख रहा है, ओहो पब्लिक तो यार फुल जोश में है भाई, मेरा ये पूरा फीड भरते गए मुझे। अरे भाई यार ये तो देखो, ये लोग तो देखो। Manisha ji Jain is saying sir I want to invest in mutual funds, how can I invest now and in which mutual fund is good? बताऊंगा मैं, चलो मैं एक एक करके लिखते जाता हूं। सबसे पहला जो तुम लोग का आया है, तुम लोग में से किसी ने भी, अबे तुम लोग सब क्या हीरो लोग हो क्या? I have got hundred answers, but एक बंदे ने ये नहीं बोला है कि सर फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्ट करो। क्यों भाई? अबे फिक्स डिपॉजिट में भी इन्वेस्ट तो करेंगे ना थोड़ा तो, क्या सीधा हीरो बनोगे? सीधा सौ रुपए डाल दोगे, किसी का सौ रुपए, किसी का एक लाख रुपए तुमको दिया है तो क्या सीधा का सीधा पूरा इक्विटी शेयर्स में डाल दोगे? भाग जाएगा वो भाई। जितना इजी लगता है उतना है नहीं, थोड़ा तो सिक्योर करो यार बंदे को पहले। कैसे पोर्टफोलियो मैनेजर हो तुम लोग? कितना भी रिस्क वाला आदमी हो, पहले सबसे पहले उसको सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट दो, फिर बाद में रिस्क लेने पे जाओ। जैसे अपने घर वाले बोलते हैं ना कि भाई देखो जब सीए बन जाओ तो भले ही आपको कुछ बिजनेस करना हो या कुछ अलग करना हो, दो तीन साल तो जॉब करना पड़ेगा भाई, थोड़ा तो कैपिटल जमा हो जाए, जनरेट हो जाए। <laughs> साला फिक्स डिपॉजिट कोई लिखता ही नहीं है। We don't want six percent return, we want growth. MF में सिक्योर हो जाएगा, ऐसा कौन बोला? एमएफ इन्वेस्ट करने वाला है तेरा पैसा मार्केट में, स्टॉक मार्केट में, स्टॉक मार्केट डूब गया तो कॉन्फिडेंस तो देखो बंदों का यार। आ we want growth. वाह श्यामला, सही है सही है सही है, अच्छी बात है। I like this, I like this aggressive attitude, good good, but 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 थोड़ा सा अग्रेशन के साथ we have to use. Sir आप ही पहले हमारे को जोश दे रहे हो और फिर अभी आप ही थोड़ा बोल रहे हो कि इस, इसमें भी करो, इसमें भी करो। अरे मतलब यार come on, you can not ignore the most loved asset class of India. जी हाँ, it is the fixed deposit, it is the fixed deposit, ठीक है। सो फिक्स्ड डिपॉजिट बोल लो या इसको टर्म डिपॉजिट भी बोलते हैं लोग।
Uh, किसी ने वर्ड यूज किया है, सौरभ ने वर्ड यूज किया है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। चलो I I use all of these words जो तुम लोग ने यूज किया है। कहना इससे ये अपना एकदम रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, एकदम रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है भाई। इधर पैसा डाला है तो रिटर्न आएगा, हाँ लिमिटेड आएगा बट आएगा। यस सर। चलो मैं दूसरे एसेट क्लास पे जाता हूं, इससे थोड़ा रिस्कियर, इससे थोड़ा रिस्कियर, तो रिस्क के हिसाब से अपन लोग अपना लेवल बढ़ाते जाते हैं। तो, तो, तो कहना इससे उसके बाद थोड़ा रिस्कियर लेवल पे जाऊं मैं तो डिबेंचर या बॉन्ड, डिबेंचर या बॉन्ड होगा मेरा। सो नेक्स्ट is debentures या जिसको अपन लोग बोल सकते हैं बॉन्ड्स, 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 डिबेंचर्स या जिसको अपन बोल सकते हैं बॉन्ड्स, बराबर है। कहना इससे ये लिटिल रिस्कियर, रिस्क फ्री भी नहीं बोलेंगे but little riskier, correct. So इसमें अगर एक छह टका एक्सपेक्टेड है फिक्स डिपॉजिट में तो डिबेंचर से शायद सात साढ़े सात टका एक्सपेक्ट कर लेंगे अपन, बराबर। फिर और एक लेवल ऊपर जाए, रिस्क में और एक लेवल ऊपर जाए तो अपन ने जो चैप्टर किया है which is mutual fund, थोड़ा इससे ज्यादा रिस्कियर। सो इधर छह टका, इधर आठ टका, तो इधर दस टका एक एक्सपेंस अपन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बराबर है। इसमें भी डिविजन्स है, डेट ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड होता है तो वो थोड़ा रिस्क में भी लेस रिस्क, और इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड है, रिस्क में थोड़ा ज्यादा risk. Sir instead of fixed deposit I can buy gold and silver. Manisha I agree, but what if gold and silver goes down? Fixed deposit will at least give you a fixed 6% return. What? Who told you that gold and silver cannot go down? There have been a very, very big phases where gold and silver has also gone down as well. I am not saying कि fixed deposit में डालो ही डालो, but little money put यार, little money put. Let's, let's not be so aggressive कि यार फिक्स्ड डिपॉजिट को भूल ही जाए यार, ऐसा नहीं है, प्लीज। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो थर्ड, फिर बाद में और एक लेवल थोड़ा सा मैं रिस्कियर पे जाऊं, so it will be my gold silver commodities, जो अभी मनीषा जी ने बोला, गोल्ड सिल्वर ये सब में भी अपन इन्वेस्ट कर सकते हैं। जी हाँ, अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर और एक लेवल अगर मैं ऊपर जाता हूं, then in that case risk level बढ़ते जा रहा है, but it will be equity shares. और एक लेवल में अगर ऊपर जाऊं, then in that case it will be real estate. Real estate में कमाया तो छप्पर फाड़ कमाया, गमाया तो कुछ बोल नहीं सकते यार, ठीक है। और एक लेवल ऊपर मैं जाऊं, then in that case FNO, जो अपन लोग को पता ही है, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस, ठीक है। और एक लेवल ऊपर जाना है भाई, रातों रात जिसको अमीर होना है तो या तो रातों रात अमीर होगा या रातों रात तो that will be your crypto, that's right, that will be your cryptos. Crypto का ज्ञान चाहिए कभी? अपनी बुक में कहीं पे भी कुछ क्रिप्टो का है नहीं, बट मुझे क्रिप्टो का काफी नॉलेज है। तुम्हारी इच्छा होगा तो बोलना, अलग से मैं तुम लोग के साथ सेशन लूंगा, ज्यादा नहीं, दस पंद्रह हजार रुपया एक सेशन का ले लूंगा। अरे चलो तुम्हारे लिए डिस्काउंट है यार, पांच हजार दे देना, चलो एक सेशन का तुम्हारे लिए लूंगा मैं, खुश? अरे फ्री में लूंगा यार, खुश, टेंशन मत लो, चलो बस चाहिए कि नहीं वो बताओ। ओके, सो डेरिवेटिव्स किसी ने लिखा है, so that will be there. Bitcoin किसी ने लिखा है, तो क्रिप्टोज के अंदर बिटकॉइंस और वो सब चीजें आ गई बेटा। तो मैंने क्या किया है, रिस्क के हिसाब से वेट दे दिया है। हाँ, इवनिंग सेशन में वैसा कुछ कर सकता है, I agree, I agree. चलो अब देखते हैं, मैंने तुम लोग की सारी चीजें कवर कर ली है क्या। गोल्ड ज्वेलरी मैंने ले लिया, एफडी ले लिया, रियल एस्टेट कमोडिटी मार्केट ले लिया मैंने। See when I say gold silver it is basically commodities market. तो इधर मेरे को लिखना है, मैं लिख सकता हूं कमोडिटीज मार्केट। मेरा एक फ्रेंड है जो हल्दी और ये सब में ट्रेडिंग करता है ऑनलाइन, सो that's there. तो तुम लोग ने जो भी चीजें बोली थी बेटा, सारी चीजें मेरे पास आ गई। Real estate, commodity market, derivatives, gold, bonds, debenture मैंने वो लिखा है, बॉन्ड लिखा है, यस। एफएनओ मैंने लिख दिया है, yes, very good. Crude oil, तो when somebody has said crude oil, I will put it in commodities. किसी ने लिखा है, अ, ट्रेजरी बिल्स, उसको मैं फिक्स डिपॉजिट, टर्म डिपॉजिट में डाल दूंगा। Perfect, perfect. Treasury bills, uh, Neha, I will put it here, uh, fix deposit के जो एफ आई वो डन। फॉरेक्स मतलब करेंसीज हुआ, वो कमोडिटीज मार्केट का ही पार्ट हो गया बेटा। सो ये इधर ले ले करेंसीज मार्केट, ये तेरा इधर ही पार्ट हो गया, ठीक है। What is haldi? Turmeric. Turmeric is haldi. In Hindi it is haldi. Turmeric is, तो he does trading of turmeric. Then there are traders who do trading of, uh, rice. No, not literally trading. Online trading is there of rice, of turmeric, of crude oil, of natural gas. So we just know gold, silver as commodities, but there are other these things also. Even of mirchi, mirchi what you call in English? क्या बोलेंगे भाई? Whatever. Mirchi also trading is there. Hmm, yellow, yellow, very good, correct. तो that's how the system works. So ये सारे मेरे पास अपॉर्चुनिटीज है इन्वेस्ट करने के लिए। अब इसमें से डिबेंचर एंड बॉन्ड अपन लोग पढ़ेंगे वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज में। म्यूचुअल फंड्स अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। गोल्ड सिल्वर के बारे में थोड़ा यहाँ पे पढ़ेंगे। इक्विटी शेयर्स के लिए वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज चैप्टर है, portfolio management चैप्टर है, करेंसीज है, एफएनओज है, इसके बारे में अपन लोग डेरिवेटिव्स और फॉरेक्स में पढ़ेंगे। तो ये जो portfolio management में इतने सारे एसेट क्लासेस को यूज करना है, ये सारी चीजें अपन पढ़ने वाले हैं बेटा in various various chapter. Cryptos ideally मुझे लगा था इंस्टीट्यूट को ये नए सब्जेक्ट में इंट्रोड्यूस करना चाहिए था। I don't know institute क्यों डर रहा है और क्रिप्टोज के बारे में कहीं पे कुछ भी नहीं दिया है।
अच्छा, I know what is haldi but I was trying to understand what you were trying to tell. Okay, मैं बताता हूँ। So there is a trading, जैसे गोल्ड का ट्रेडिंग होता है ना, गोल्ड का एमसीएक्स गोल्ड मार्केट है, पता है तुम लोगों को? कमोडिटीज एक्सचेंज मार्केट है, सुना है तुम लोग ने? नहीं सुना है? Multi commodities exchange market, MCX. तो वो कमोडिटीज एक्सचेंज में अपने को लगता है कि ट्रेडिंग हो रहा है खाली गोल्ड सिल्वर का, but there is also a trading of these things. A turmeric is also traded, a rice is also traded. So if you feel that ri-, price of rice is going to increase, you can take a position of rice and trade it accordingly. थोड़ा पोजीशन पोजीशन सब हाई लेवल वर्ड है तुम लोग के लिए, बताऊंगा बाद में। Just trying to tell you that how the finance system is huge and diverse. Gotcha. Natural gas, crude oil, सबका है। तो थोड़ा तुम लोग ने इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ा और तुमको लगा कि यार आज फ्यूचर में लग रहा है क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ेगा, you can invest into that यार। I mean वो क्रिप्टो का जो स्टोरी है वो तो तुम लोग को पता ही होगा ना। एक बंदा है, उसने ten thousand bitcoins, ten thousand bitcoins sell किया इन द ईयर 2013। सेल करके उसको मिला पिज्जा, कितने का? पचास डॉलर का उसको पिज्जा मिला और उसने अपना दस हजार बिटकॉइन बेच दिया। तब द, एक बिटकॉइन का वैल्यू था कुछ भी नहीं, ना के बराबर। आज फॉर एग्जाम्पल या एक टाइम था जब एक बिटकॉइन का वैल्यू हो गया था रुपीज ट्वेंटी लाख। उस बंदे ने सो 2021 में बिटकॉइन का वैल्यू था ट्वेंटी लाख, उस बंदे ने दस हजार बिटकॉइन बेच दिया डॉलर पचास में। आज एक बिटकॉइन का वैल्यू है बीस लाख रुपए। अब सोचो बेचारे पे क्या बीत रही होगी। कभी आपका जिंदगी में कोई बुरा दिन जाए तो इस आदमी के बारे में सोच लेना यार। And it's a true story, it's a true story. Just imagine two thousand crore, बोलो दो हजार करोड़ की चीज देके उसने एक पिज्जा लिया, क्योंकि तब उसको पता नहीं था ये होने वाला है। समझ रहे हो? So that is where you should have that knowledge as well कि फ्यूचर में क्या एक्सपेक्टेशंस है, क्या होने वाला है, and, uh, you can earn big time. Anyways, ठीक है, उसके नसीब क्या बोल सकते हैं अपन। चलो ठीक है, so, so that's how the system works. मैं आप लोगों को सच अ बैड टाइम क्या कर सकते हैं यार, मैं आप लोगों को बताता हूं मोटा मोटा, जब एक क्लाइंट आपके पास आएगा और जब आप उसका पोर्टफोलियो मैनेज करना चालू करोगे तो आप उसको ब्रॉडली पूछोगे या बताओगे that boss देख तेरा पैसा हम लोग थोड़ा फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज में डालेंगे, वो पूछेगा क्या, मैं आपको बताता हूं। फिर आप बोलोगे उसको कि भाई थोड़ा हम लोग शेयर्स रिलेटेड इन्वेस्टमेंट करेंगे। वो पूछेगा ये क्या है, मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लेना। फिर आप उसको बोलोगे हम थोड़ा पैसा कमोडिटीज मार्केट में भी डालेंगे। वो पूछेगा क्या होता है, हम उसको बताएंगे। फिर हम लोग उसको बोलेंगे भाई थोड़ा ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजीज में भी डालेंगे। ये तो आपको भी नहीं पता है क्या होता है, ये सारी चीजें मैं आपको लिखवा रहा हूं, don't worry. Alternate investment strategies या इसको एआईएफ भी बोलते हैं। इंडिया अभी जो शेयर मार्केट के लेवल पे है, वर्ल्ड एडवांस्ड कंट्रीज अभी वो एआईएस लेवल पे है। I tell you how it works. चलो चलो, सो अब पहला चीज आपने उसको क्या बोला, कहां पे आप उसका पैसा डालने वाले हो, फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज में। सपोज वो आपको पूछता है अरे फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज मतलब कहां कहां पे डाल सकते हो, तो अपन लोग ने एक आइडिया लिया था, थोड़ा उसको और डिटेल में बता देंगे कि भाई देख फिक्स्ड डिपॉजिट करके होता है, उसमें डालेंगे, थोड़ा टर्म डिपॉजिट में डालेंगे, फिर बाद में उसको बोलेंगे थोड़ा हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डालेंगे, थोड़ा हम लोग उसको बोलेंगे कमर्शियल पेपर, सुना है तुम लोग ने ये commercial paper, certificate of deposit, ऐसा कुछ सुना है तुम लोग ने? ट्रेजरी बिल सुना है और नहीं भी सुना है तो आप लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्यों पता है? क्योंकि ये सारी चीजें, ये सारी चीजें अपन लोग पढ़ने वाले हैं in the chapter valuation of security. ये सारी जगह पे आप उसको पहले इन्वेस्ट करवा के थोड़ा एक सिक्योर करवा दोगे, फिर बाद में अपन लोग चलेंगे लेवल टू पे, उसका इन्वेस्टमेंट अपन लोग करवाएंगे लेवल टू पे। लेवल टू पे अपन लोग उसको बोलेंगे कि बॉस शेयर्स रिलेटेड इन्वेस्टमेंट करेंगे अपन, यहाँ पे तेरा शेयर्स रिलेटेड इन्वेस्टमेंट करेंगे, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स हो गया, तो म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट अपन लोग करेंगे उसका, बाय डिफॉल्ट वो लोग उसको शेयर्स में करेंगे। कुछ अपन लोग डायरेक्ट इक्विटी शेयर्स परचेज करेंगे, कुछ कंपनीज का अपन लोग डायरेक्ट इक्विटी शेयर्स परचेज करेंगे, कभी-कभी थोड़ा अपन डिबेंचर्स और बॉन्ड्स में भी डालेंगे, डिबेंचर्स या बॉन्ड्स में भी अपन लोग थोड़ा इन्वेस्टमेंट करेंगे। अरे बोलो बोलो, tell tell. So that's how my shares related investment will be. कुछ कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में डाल देंगे ताकि डिबेंचर का फिक्स्ड इनकम का फ्लेवर भी आ जाए और इक्विटी शेयर का कन्वर्जन भी मिल जाए। इसके बारे में एक पूरा चैप्टर है, आप टेंशन मत लेना, एक एक चीज बताऊंगा आपको। कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में डाल दिया, फिर और एक लेवल उसको ऊपर जाएंगे, उसको बोलेंगे कि भाई तू टेंशन मत ले, और भी मेरे पास चीजें हैं। बोलेगा क्या? अरे यार थोड़ा पैसा अपन कमोडिटीज या करेंसीज में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने तुमको बोला ना एमसीएक्स के थ्रू ये सारी चीजें होती है। एक बंदा है जिग्नेश शाह, एमसीएक्स का हेड था, 20,000 crore scam out. Will share his story someday when we have time. Precious metals, जी हाँ, सो कमोडिटीज में आते हैं प्रेशियस मेटल्स, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो, जैसे कि गोल्ड और सिल्वर तो चलो कॉमन है ही, नेचुरल गैस हो गया, क्रूड ऑयल हो गया कि भाई लग रहा है क्रूड ऑयल बढ़ने वाला है, कम होने वाला है, जो भी है उस हिसाब से। Turmeric I told you all. धनिया का ट्रेडिंग होता है, धनिया, धनिया what do you call, coriander, coriander भाई कोरिएंडर का ट्रेडिंग होता है, yes. So up to us, market has lot of things to give. फिर मतलब these are basically your agri commodities and everything, all of that is covered here. Forex का ट्रेडिंग होता है, फॉरेक्स में अपन लोग थोड़ा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। Then there is something called as a carbon credit, थोड़ा एडवांस है ये सब चीज, बट ये सब चीजों का ट्रेडिंग होता है। वेजिटेबल्स का भी होता है, यस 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 यस, ठीक है। And then last is alternate investment funds, AIS जो मैं तुमको बोल रहा था, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजीज। मेरा सबसे पहला सवाल, क्या आप लोग सब लोग को अब ये चीज समझ में आ गई कहां कहां पे आदमी का पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं एवरीबॉडी? ठीक है, बराबर है। सो पहला चीज तो अपना सेट हो गया है, तो आप उसका पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो रियल एस्टेट में। दूसरा, आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो प्राइवेट इक्विटी में। अब ये सब क्या है आप लोगों को नहीं पता, प्राइवेट इक्विटी क्या होता है आप लोगों को नहीं पता, बताएगा तुम्हारा भाई, सब बताएगा, उसी के लिए तो आए हो तुम लोग यहाँ पे। दूसरा, क्रिप्टो करेंसी में तुम लोग इन्वेस्ट कर सकते हो, यस सर कर सकते हैं, तो ठीक है। So that's how other alternate investments are also available. Clear everybody? चलो दो मिनट दे रहा हूं, फटाफट एक बार लिख लो, फिर अपन लोग आगे बढ़ेंगे, कहानी को फिर आगे बढ़ाएंगे। किधर से लिखोगे? जिधर मैं इधर से चालू कर रहा हूं, होते जाएगा, डन डन लिखते जाना, फिर मैं आगे बढ़ाते जाऊंगा। Come on.
It is valuation of security. Uh, uh, किसने पूछा? B V Subramaniam Appala is asking what is below treasury bills. It is valuation of securities एक चैप्टर है जो मैं तुम लोग को करवाऊँगा। Just trying to tell you that these three are covered there.
हाँ भाई चलो भाई, बेसिक ज्ञान आप लोगों को आ गया है कि <clears throat> क्या होने वाला है इस चैप्टर में। अब नेक्स्ट चलते हैं। जब भी, भी तुम लोग किसी का पोर्टफोलियो मैनेज करना चालू करोगे, एक सेकंड ना, हम्म, जब भी, भी आप किसी का पोर्टफोलियो मैनेज करना चालू करोगे, सो पोर्टफोलियो मैनेज, मैं आपको पूछना चाहता हूँ आप क्या सवाल जवाब करना चाहोगे उसके साथ, क्या पूछोगे? ऐसे ही रैंडमली किसी का कुछ भी पोर्टफोलियो मैनेज करना चालू कर दोगे, या कुछ दिमाग में आपके सवाल होंगे जो आप उसको पूछोगे जिससे आपको पोर्टफोलियो मैनेज करने में, बनाने में इजी पड़े? What, what is it, how is it, tell me guys.
कितना रिटर्न चाहिए? जे बात ज्ञान प्रकाश, इसको बोलते हैं सीधा मुद्दे पे आना। भाई तू मेरे पास आया है पोर्टफोलियो मैनेज करने के लिए, बोल कितना रिटर्न चाहिए? Is absolutely correct. दूसरा question, how much risk is the client willing to take? वाह शिखर गुप्ता जी वाह, एक नंबर। सो यहां पे सबसे पहला सवाल वही पूछने का है अपने को, भाई हाँ भाई कितना रिटर्न्स का एक्सपेक्टेशन है तेरा। दूसरा भाई कितना रिस्क लेने का एपेटाइट है। ये दोनों चीज के ऊपर बात कर, रिस्क एपेटाइट। डन डन। अच्छा फिर, फिर सेकेंड क्वेश्चन और क्या पूछ सकते हो बोलो। चलो ये दोनों एकदम तुम लोग ने स्पॉट ऑन दिया, really happy with your answers. Others और क्या पूछोगे उसको? Good question by Megha Sheth, tenure of investment, कि भाई कितना, कब, क्या, कैसा चाहिए। Can I say I can write here time horizon, जिसको बहुत ब्यूटीफुली पुट अप किया मेघा जी ने, tenure of investment, tenure of investment, done. Hmm, nice. Next और क्या पूछोगे उसको? इन्वेस्टमेंट कब विड्रॉ करना है, वो सब मोटा मोटा टाइम होराइजन में आ गया। I tell you third question that you may ask is, is कि भाई तेरा लिक्विडिटी का क्या सीन है, ठीक है, ते अभी तू पैसा अभी एक साथ इन्वेस्ट करेगा, थोड़ा थोड़ा करके करेगा, तेरे को रिटर्न थोड़ा बाद चाहिए, मैं उसको री इन्वेस्ट करूं, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान में डालूं, डिविडेंड पे आउट रखूं कि भाई इमीडिएटली पैसा चाहिए तेरे को, क्या करूं? तो उसको अपन लोग बोलेंगे लिक्विडिटी प्रेफरेंस, लिक्विडिटी अरेंजमेंट। समझ में आया है पब्लिक? लिक्विडिटी अरेंजमेंट। हम्म, नेक्स्ट और क्या, अब मैं एक पॉइंट बोलूँगा जो सोच के आपको लगेगा कि सर ऐसा भी होता है। The answer is yes. Suppose there is a Jain client, suppose there is a Jain client, तो वो जैन क्लाइंट बोलेगा कि यार हम लोग तो जैन लोग हैं, so we don't believe in, uh, probably animal killing और काइंड ऑफ that sort, तो हम लोग को लेदर इंडस्ट्रीज में आप इन्वेस्ट नहीं करोगे हमारा पैसा, लेदर इंडस्ट्रीज में हमारा पैसा आप इन्वेस्ट नहीं करोगे। Suppose there is a Muslim client, he will say कि हम लोग का पैसा ऐसी जगह पे मत इन्वेस्ट करना which, uh, say probably like tobacco use करती हो कोई कंपनी, तो टोबैको बेस्ड कंपनी हो, सिगरेट स्मोकिंग कोई कंपनी हो, तो वो हमारे धर्म में इट इज नॉट अलाउड, तो प्लीज आप वहाँ पे इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। कोई ऐसे कुछ अपने प्रेफरेंसेस दे सकता है, उसको बोलते हैं एथिकल प्रेफरेंसेस। क्या बोला? एथिकल प्रेफरेंसेस। तो ऐसे एथिकल प्रेफरेंसेस भी ध्यान में रखने पड़ते हैं before investing. I will write here ethical preferences. समझ में आया? करेक्ट। कोई बोलेगा कि भाई अल्कोहल बेस्ड नहीं चाहिए हमारे को, तो आप किंगफिशर का जो कंपनी है उसमें आप इन्वेस्ट, यूनाइटेड ब्रूवरीज नाम सुना होगा, उसमें आप इन्वेस्ट नहीं करेंगे हमारा पैसा, भले ही वो कितना भी ऊपर जाने वाला हो। तो ये कुछ एथिकल प्रेफरेंसेस भी होते हैं, so that's how it works वैसा। एंड लास्ट, लास्ट तो नहीं बोलूँगा, but one of the last points is tax status या कॉन्स्ट्रेंट, कि भाई आपके कुछ टैक्स कॉन्स्ट्रेंट्स है, ऐसा कुछ है, तो वो भी चीज को ध्यान में रखना है, ठीक है। So that's how the whole system works, that's how the whole system works, ठीक है। लिख लो फटाफट। चलो अब ये जनरल बातें हो गई, अभी तक आप लोगों को जो बताया वो एक जनरल बातें हो गई, सब जनरल बातें हो गई। अब अपन लोग आ रहे हैं स्पेसिफिक्स के ऊपर। कॉन्स्ट्रेंट्स लाइक बॉटल कॉन्स्ट्रेंट्स लाइक कि भाई, अ, मेरा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का जो मेरे को एटीसी में इन्वेस्टमेंट करना है वो मुझे करना है, तो मैं वो उसका mutual fund ELSS mutual fund में डालूँगा ताकि उसका टैक्स का इशू रिजॉल्व हो जाए वैसा। सो उसको बोलते हैं टैक्स स्टेटस या टैक्स कॉन्स्ट्रेंट। तो से फॉर एग्जांपल किसी क्लाइंट ने मुझे पाँच लाख दिया, पर बोला कि नहीं इसमें से डेढ़ लाख तो मुझे टैक्स सेविंग में ही डालना है, तो उसने मुझे पैसा दिया बट एक टैक्स कॉन्स्ट्रेंट के साथ वैसा।
रिस्क एपेटाइट मींस आप में रिस्क झेलने की कितनी क्षमता है। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर आज की तारीख में रिस्क लेना है तो आप बेतहा बेइंतहा रिस्क ले सकते हो। Why? Because your age is 20, 24, 25। तो अगर कुछ ऊपर नीचे भी हुआ तो आपके पास पूरी जिंदगी पड़ी है उसको मैनेज करने के लिए। But think of your grandfather who would be age 65 plus. क्या उनको मैं बोलूंगा क्या आप रिस्की इन्वेस्टमेंट में पैसा डालो? नहीं, कुछ भी रिस्की ऊपर नीचे हुआ, ब्लड प्रेशर उनका ऊपर नीचे ना हो जाए। तो आपका रिस्क एपेटाइट, रिस्क लेने की क्षमता इज हाई, आपके पेरेंट्स की इज लो, आपके ग्रैंड पेरेंट्स की इज लोएस्ट। तो रिस्क एपेटाइट मतलब रिस्क लेने की क्षमता, how much risk can you take. अब मैं आ रहा हूं स्पेसिफिक्स के ऊपर और अब मैं चालू कर रहा हूं in the real sense portfolio management. जी हाँ, portfolio management, full focus everybody, full focus everybody. So बात कुछ ऐसी है कि, बात कुछ ऐसी है कि अब <clears throat> मेरे पास बतेरे, बतेरे एज इन बहुत सारे एसेट क्लासेस है जिस पे मैं इन्वेस्ट कर सकता हूं। समझो मैं उसमें से फिलहाल चूज कर रहा हूं आपका और मेरा सबका फेवरेट, जो अपन लोग एक्चुअली इन डिटेल जानना चाहते हैं, and say that is equity shares, equity shares. But, but, but अब अगर इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, ये इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, तो कहना है इसे क्लाइंट लेवल पे आएंगे अपन लोग, क्लाइंट आएगा अपने को बोलेगा इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, अपन उसको सबसे पहला सवाल जवाब क्या करने वाले हैं, सर आपका रिटर्न कितना चाहिए और रिस्क लेने का कैपेसिटी कितना है। In short can I say risk and return को बैलेंस करके चलना पड़ेगा। बरखुरदार, can I say risk and return को बैलेंस करके चलना पड़ेगा? अरे बोलो बोलो, चल चल, हाँ या ना? Correct. Can I say risk and return को बैलेंस करके चलना पड़ेगा? That is what portfolio management first fundamental is, जो मैंने आप लोगों को दिया है। रिस्क एपेटाइट, रिटर्न एक्सपेक्टेशंस को बैलेंस करके चलना है। अब क्यों ना इस वर्ड का मतलब समझा जाए। क्या कोई मुझे बता सकता है रिटर्न का मतलब क्या है? आज मैं आप लोगों को जो खुलासा करने वाला हूं वो है आप लोगों को लग, सुनेगा आप लोगों को लगेगा कि ये तो हाँ नॉर्मल है, पता था, बट नहीं पता था, वो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। एंड that is के बॉस रिटर्न्स क्या होता है।
दुनिया का, दुनिया का सुनो, कोई भी एसेट क्लास होए वो होन दो, दुनिया का कोई भी एसेट क्लास होन दो, real estate, private equity, crypto currency, forex, carbon credit, precious metals, mutual funds, equity, debenture, convertible debentures, fixed deposit, government security, treasury bill, ये जितने भी एसेट क्लास दिखाए या इनके अलावा और हजार एसेट क्लास होंगे, ये सारे के सारे एसेट क्लासेस का रिटर्न खाली दो ही तरह का होता है। दुनिया में कहीं भी कोई भी एसेट क्लास में इन्वेस्टमेंट कर लो, ये आज मैं आप लोगों को एक थंब रूल दे रहा हूं, इसको जिंदगी भर याद रखना। कोई भी एसेट क्लास हो वो दो ही रिटर्न आप लोग को देगा। एक वो आप लोग को रिटर्न देगा in the form of income, regular income, and दूसरा वो आपको रिटर्न देगा in the form of capital appreciation. इसके अलावा दुनिया में कोई भी एसेट होने दो, it will not give any other return other than regular income and capital appreciation. That's it, full stop. आओ चेक करते हैं, आओ चेक करते हैं। रियल एस्टेट, रियल एस्टेट से आपको क्या रिटर्न मिल सकता है बताओ मेरे को, कैसे रिटर्न मिल सकता है रियल एस्टेट से? आप लोगों को मेरे को सोच समझ के दो मिनट में बताना है। I am waiting. Fixed and fluctuating नहीं, regular income, capital appreciation. Real estate से आपको क्या पैसा मिल सकता है आप लोगों को सोच समझ के बताना है। मैं दो मिनट वेट करूंगा। चलो दूसरा, से फॉर एग्जांपल मैं इधर लेता हूं, अ, इक्विटी शेयर्स। इक्विटी शेयर से आपको क्या मिल सकता है? इक्विटी शेयर से आपको क्या मिल सकता है? परफेक्ट, देख लो, कोई भी, कोई भी एसेट क्लास देख लो पब्लिक, बॉस, कोई भी एसेट क्लास देखो ना यार, it will always be two things, regular income, capital appreciation, that's it. आपका म्यूचुअल फंड्स देख लो जो अभी पढ़ा है तुम लोगों को ना, एक एग्जांपल बताता हूं मैं, लो आओ, से फॉर एग्जांपल मैं लेता हूं, अ, रियल एस्टेट। मैंने जैसा पहले तुमको बोला, रियल एस्टेट में तुम रेगुलर इनकम कैसे अर्न कर सकते हो? कैन आई से रेंटल से, या value of property goes up, value of property goes up, that's it. और कोई, कोई तरीका ही नहीं है यार, क्या बात करते हो। अच्छा दूसरा, दूसरा, दूसरा और कोई तरीका? म्यूचुअल फंड बोलो क्या देगा म्यूचुअल फंड आपको? क्या देगा म्यूचुअल फंड? डिविडेंड दे देगा, और उसका इंक्रीज इन नैव जो होता है वो बेसिकली कैपिटल अप्रिसिएशन है। और एक ले लो, इक्विटी शेयर्स ले लो, चलो इक्विटी शेयर्स ले लो, क्या देगा आपको इक्विटी शेयर्स? बोलो। अगेन सेम सेम, वो भी आपको क्या देगा ज्यादा से ज्यादा? Dividend, increase in value of shares. अरे भाई तीसरा और कुछ है ही नहीं, दो ही चीज है, दैट्स इट, फुल स्टॉप। फिर बॉन्ड्स या डिबेंचर्स है, क्या होगा ये बॉन्ड्स एंड डिबेंचर्स के थ्रू क्या मिलेगा आपको? या तो इंटरेस्ट या change in value of bond, that's it. तो दुनिया का कोई भी एसेट क्लास होने दो, क्या समझ में आया आपको आज? दुनिया का कोई भी एसेट क्लास होने दो, return is always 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 only two things, One, capital appreciation और depreciation obviously, plus regular flow of income from that specific asset. Regular flow of income from the specific asset. Bas, that's it. Dividend, it could be a interest, it could be a rental, etc. That's it. और कोई तुम बताओ, चीज बताओ और कोई यार, क्या बात कर रहे हो, नाम बदल दूँगा मैं अपना। लिखो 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 लिखो। Come on, start everybody, write it down.
यस, डन। क्या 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 ब्रोकरेज? ओ भाई साहब, ब्रोकरेज उसको मिलता है जो ये डील करवा रहा है, तो वो उसका बिजनेस है। एसेट क्लास जिसके पास है उसको ये दो चीज ही मिलने वाली है बेटा। क्या? कैपिटल अप्रिसिएशन और रेगुलर इनफ्लो ऑफ इनकम, बस वो ही चीज, तीसरी कोई चीज ही नहीं। Done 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 done. चलो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। और इसी के साथ आ रहा है मेरा पहला फॉर्मूला, पहला फॉर्मूला जो अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं guys. We have derived it, पता भी नहीं चला। एंड पहला formula is relating to the returns, and the formula is P one minus P zero plus income upon P zero. अब अगर आप लोग देखते हो तो ये P1 का मतलब होता है, P1 का मतलब होता है करंट मार्केट प्राइस, P0 का मतलब होता है market price at time of investment, and P1 minus P0 होता है change in market price, change in market price. So this represents capital appreciation. This represents regular income. And ये रेगुलर इनकम में आता है आपका dividend, interest, कुछ भी अभी यार ये तो तुम लोगों को लिखवा ही दिया है, एटसेट्रा। बोलो समझ में आया क्या रिटर्न का फॉर्मूला? अब आपको मेरे बच्चे को रिटर्न का फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा या ऑटोमेटिकली आएगा? बॉस ये है ना, अभी आज जो चीजें बता रहा हूं ना, जिंदगी भर आप लोगों को ध्यान में रहेगी ये, और जिंदगी भर आप मतलब उस हिसाब से ही सोचोगे। आज के बाद आपको कोई बोलेगा ना सुन, मैं आपको बता दूं क्या होता है। So when you will become a professional, a chartered, तो आपको रियलाइज भी नहीं होगा, आपको अलग अलग सोर्सेज से लोग आएंगे, खुद सामने से बोलेंगे सर आप यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हो क्या। जैसे जब मैं चार्टर्ड बना था तो ऑब्वियसली सैलरी पांच हजार के स्टाइपेंड से अचानक से एक लाख रुपए महीने पे पहुंच गई, एक रातों रात, दुनिया के लिए रातों रात। अपने को पता है अपने कितना मेहनत किया है, बट एक्चुअली वही था। फोर्टीन्थ जैन को स्टाइपेंड आ रहा है पांच हजार का, सिक्सटीन्थ जैन को बंदे के पास ऑफर लेटर है एक लाख रुपए पर मंथ का। So that's how it works. अब उसके बाद मेरे पास क्रेडिट कार्ड के कॉल्स आने चालू हो गए। तब तक जब तक वो जेपी मॉर्गन का ऑफर नहीं आया था तब तक साला कोई गली का कुत्ता भी नहीं पूछता था अपने को। जिस दिन जेपी मॉर्गन का ऑफर लेटर आया, क्रेडिट कार्ड वाले आहा आरती लेके आने लगे अपने पास, सर हम आपके आरती करेंगे, प्लीज हमारा क्रेडिट कार्ड ले लो। बैंक का मैनेजर आपको कॉल करेगा, बोलेगा सर हमारे बैंक में आप फिक्स डिपॉजिट करवाओ। शेयर मार्केट वाला आपको फोन करेगा, सर हमारे यहाँ पे डीमैट खुलवाओ। ये इनिशियल फेज। फिर बाद में मैं बिजनेस में आया, बिजनेस में थोड़ा लॉसेज हुआ, फिर बाद में over, over a period of time profit हुआ और फिर सुपर नॉर्मल प्रॉफिट हुआ। फिर उन्होंने देखा कि बंदे के पास ठीक ठाक गाड़ी है, ठीक ठाक बंदा कमा रहा है, तो लोग बिजनेस अपॉर्चुनिटीज लेकर आने लगे, समझ रहे हो? So that's how the transition happens, होते जाता है, ऑटोमेटिकली चीजें आती जाती है आपके पास। वो बोलते हैं ना कि, आ, चींटी शहद को ढूंढ लेती है, एक कहावत है हमारे में कि भाई कहीं पे भी मीठा पड़ा होगा ना चींटी आ जाएगी। तो वैसा है, तो पैसा कमाओगे जितना लेवल पे कमाते जाओगे, मुकेश अंबानी के पास उस लेवल के ऑफर्स आते होंगे। आज मेरे पास अगर कोई भी ऐसा ऑफर आता है, बी it business related और एनीथिंग एल्स, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन अपने आप के लिए यही होता है, रिटर्न में क्या मिलेगा। एंड उसमें मैं दो रिटर्न देखता हूं, एक रेगुलर इनकम कितना मिलने वाला है इससे, दूसरा कैपिटल अप्रिसिएशन कितना होने वाला है। सो आज चार्टर्ड बनने के दस साल बाद भी पहला एसेट क्लास जैसे ही मुझे कोई बोलता है, I mean जो पहला क्वेश्चन मेरे दिमाग में आता है is this only. So not everything is only curriculum और एग्जाम ओरिएंटेड।
will carry on for the rest of your life. Yes, yes. So <coughs> that's how the system works. Clear everybody? समझ में आ गया आप लोगों को क्या होता है रिटर्न का फॉर्मूला? बराबर है। अब ऐसे ही मेरे पास, ऐसे ही अब मैं एक एग्जांपल के थ्रू जा रहा हूं, आगे समझते जाओ क्या क्या होने वाला है। ऐसे ही मेरे पास एक बंदा आया। अब ऐसा सोचो आप हो, सुनो, आप चार्टर्ड बन गए हो। जी हाँ चार्टर्ड साहब नमस्ते सर, नमस्ते चार्टर्ड साहब, कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है सर। मैं ना एच डी एफ सी बैंक का मैनेजर हूँ। सर प्लीज आप हमारे बैंक अकाउंट में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कीजिए ना sir. Sir H D F C mutual fund sir बहुत अच्छा है सर, प्लीज आप प्लीज कीजिए ना सर, आप इतना कमा रहे हैं सर, बीस तीस हजार का सर एस आई पी करा लीजिए सर, एक मतलब इन्वेस्टमेंट प्लान या कुछ सर करवा लीजिए। तो आप लोग का दिमाग में क्या चलेगा? By the way S I P systematic investment plan, अपना म्यूचुअल फंड का थियरी होगा तब वो चीज कवर होगा, but just trying to tell you कि जब ऐसा हुआ, सपोज मैं हूं एच डी एफ सी बैंक का मैनेजर, मैं आपके पास आया हूं और आपको मैं बोल रहा हूं कि सर प्लीज आप मेरे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कीजिए, क्या आप इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करोगे या नहीं? अगर करोगे देन इन दैट केस क्या क्वेश्चंस पूछोगे? विशाल ने बहुत अच्छा जवाब दिया है, जाओ मेरे सेक्रेटरी से बात करो। <laughs> अभी तू खाली चार्टर्ड बना है शाणे, जब वो लेवल पे आएगा तब सेक्रेटरी वाली बातें करना। ये तो देखो तुम लोग का यही है, साला उंगली दिया तो कंधे पे बैठ गए। हो है औकात तुम्हारी आर्टिकल क्लर्क की, पर सबको क्या बोलते हो, अरे भाई मैं तो मेरे सीए प्रिंसिपल से भी ज्यादा काम करता हूँ, पता है क्या, मेरा प्रिंसिपल भी इतना काम नहीं करता जितना काम मैं करता हूँ, पूरे ऑफिस का जिम्मेदारी है ना मेरे पे ही है। अरे जा बे, चल हटा सावन की घटा, चलो ओके। एनीवे, सो अगर मैं आया हूं आपके पास म्यूचुअल फंड लेके कि सर मेरी कंपनी के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो, क्या आप कर दोगे क्या? नहीं। आप कुछ पूछोगे, क्या पूछोगे वो मेरे को बताओ। अच्छा नहीं नहीं भाई, आप लोग करते हो उतना ही काम करते हो, पूरी पूरी फर्म आप ही के ऊपर डिपेंडेंट है। ओके चलो बोलो बोलो बोलो, टेल टेल टेल। <clears throat> कौन सी कंपनीज में पैसा लगाते हो? Very good, very good, very good. Mutual fund में इन्वेस्ट कितना हो रहा है, रिटर्न्स कितना मिलेगा? Very good, very good, very good, very good. सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको बता दूं क्या पूछने वाले हो आप लोग कि बॉस आपने पास्ट में कितना रिटर्न दिया है और फ्यूचर का रिटर्न एक्सपेक्टेशन का प्रोजेक्शन कितना है। पूछोगे कि नहीं पूछोगे? बॉस पास्ट में कितना रिटर्न दिया है पता तो चले क्या है। सो, आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो मेरा सेकंड फॉर्मूला बनेगा। जी हाँ, first question was to the extent that that जो रिटर्न्स है, जो रिटर्न्स है अपन पूछेंगे बॉस तेरा पास्ट डेटा बता कितना रिटर्न मिला है, ठीक है ना। अब वो आपको बोलेगा सर हम लोग है ना आने वाले टाइम में ना सत्रह परसेंट रिटर्न देंगे, अठारह परसेंट रिटर्न देंगे। हम अपन उसको बोलेंगे तेरे को कैसे मालूम तेरे को सत्रह अठारह परसेंट रिटर्न आएगा? तो वो इमीडिएटली क्या बोलेगा, सर मेरा पास्ट परफॉर्मेंस देख लो आप, सर मेरा पास्ट परफॉर्मेंस देख लो। तो, तो, तो चलो आओ पास्ट परफॉर्मेंस देखते हैं H D F C mutual fund का। <clears throat> वाह, दीपक कुमार जैन बोलते हैं मेरा ऑलरेडी सर सेक्रेटरी है। यार बड़े लोग हो तुम लोग तो यार। Year one, year two, year three, four, five. तो मैंने उसको बोला मेरे को लास्ट फाइव इयर्स का चल तेरा रिटर्न बता, तेरा रिटर्न बता। तो उसने बोला सर ट्वेंटी परसेंट है, सर ट्वेंटी फाइव परसेंट आया है, सर फिफ्टीन परसेंट आया है, सर टेन परसेंट आया है, सर सिक्सटीन परसेंट भी आया है। अब कोई भी क्या करेगा, ये पांच साल का जो है इससे अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड सब अपन लोग ने देख लिया है, बराबर है। तो एक बार देखो अप ट्रेंड जा रहा है, डाउन गया, डाउन गया, फिर वापस से अप गया। सो ठीक है, it's it's a mixture. So अपन लोग यहाँ पे क्या करेंगे, we will find out the absolutely correct Shivam and Gyan Prakash, एक एवरेज निकाल लेंगे क्या भाई एवरेज कितना आ रहा है इस फंड से, एवरेज कितना आ रहा है इस फंड से। So twenty, twenty five, fifteen, ten, sixteen divide by five years. तो ये सब मिला के कितना रिटर्न होता है, एवरेज निकालो, करेक्ट, इट इज 17.2%। तो वो आपको क्या बोलेगा, वो आपको क्या बोलेगा इमीडिएटली, वो आपको बोलेगा सर लास्ट पांच साल के बेसिस पे, वो आपको बोलेगा सर लास्ट पांच साल के बेसिस पे अप्रॉक्स 17.2% रिटर्न आया है। समझ में आई बात? बोलो बोलो, टेल टेल। तो यहां पे जब आप आपके क्लाइंट के पास जाओगे तो पहले वो आपको क्या बेसिस पे जज करेगा, क्या बेसिस पे जज करेगा? बोलो बोलो, टेल टेल। पास्ट डेटा पे। पास्ट का जो डेटा है, ठीक है, ऊपर नीचे होते रहेगा कोई भी केस में, तो आप उसको क्या निकाल के दोगे, उससे उसको जजमेंट आएगा एवरेज। खाली इसके बेसिस पे वो डिसाइड नहीं करने वाले, बट एक किक स्टार्ट मिल जाएगा उसको, एक किक स्टार्ट मिल जाएगा कि हाँ भाई ऑन एन एवरेज मोटा मोटा पांच साल में इसने सत्रह टका रिटर्न दिया है। सो अप्रोक्स हम लोग इतना रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। भाई कभी-कभी पच्चीस तक भी गए, कभी-कभी दस भी गए, but over a cycle of five years सत्रह अठारह परसेंट तक का रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी क्लियर गाइस? तो पहले ही जब आप जाओगे तो आप क्या बताओगे? पास्ट डेटा। अब आप हो सकता है आप बोलो सर हम नया कंपनी चालू कर रहे हैं तो हम पास्ट डेटा कैसे दिखाएं? तो देखो आप सीधा नया कंपनी चालू नहीं करोगे, पहले आप कोई कंपनी में काम करोगे, वहां पे कुछ आप एक्सपीरियंस लोगे, सीखोगे, फिर आप नया कंपनी चालू करोगे। तो जब आप नया कंपनी चालू करोगे तो आपने जो सीखा है, एक्सपीरियंस है, वो काइंड ऑफ आपके लिए एक पास्ट डेटा जैसे you know it will work. समझियो एवरीबॉडी? सो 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 तो यहां पे आ रहा है मेरा guys formula number two, and that is average return, concept of average return, but which is based on past data. इसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं एज एक्स बार। तो इधर मैं लिख लेता हूं represented as, represented as X bar and is based on past data, based on past data. ए समझी गुरु एवरीबॉडी? सो कैसे निकाला, कोई मुझे बता सकता है मतलब कि कैसे निकाला हम लोग ने एवरेज रिटर्न? थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, मेरा मैथ्स थोड़ा वीक है, तुम लोग थोड़ा हेल्प करोगे क्या प्लीज? मुझे बताओ ना कैसे निकाला ये एवरेज डेटा पास, मतलब सॉरी प्लीज प्लीज हेल्प करो ना थोड़ा, कैसे बनाया ये, क्या किया ये?
मुझे सिखाओ ना प्लीज, मुझे आ नहीं रहा है कैसे फॉर्मूला बनाऊं पास्ट डेटा का एवरेज रिटर्न का। क्या बात है यार, पहला फॉर्मूला तुम लोग ने बता दिया, बधाई हो बधाई हो। एंड इसी के साथ आ रहा है मेरा पहला फॉर्मूला जो मैंने नहीं, गूगल ड्राइव वालों आप लोग ने कुछ लिखा है क्या, देख लो। ये हमारे लाइव वालों ने तो यार मस्त आंसर दे दिया। Average return guys is equal to X bar is equal to sum of past, sum of past years returns divide by, देखो ना हम लोग ने क्या किया, सम किया पास्ट ईयर्स के रिटर्न का और किससे डिवाइड किया, नंबर ऑफ ईयर्स से। गाइस किससे डिवाइड किया, divide by number of years. समझ में आया? सो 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 एवरेज रिटर्न या जिसको बोलेंगे आज का X bar is equal to summation of X, can I से ये इंडिविजुअल जो रिटर्न आया है उसको एक्स ले लेते हैं, which is nothing but sum of individual return upon N. N क्या है? Number of years, number of years. ए समझ गए? स्टैटिस्टिक्स याद आ गई? पूरा चैप्टर वही है, पूरा चैप्टर वही है स्टैटिस्टिक, बट अपन स्टैटिस्टिक्स जैसे नहीं पढ़ेंगे, अपन लॉजिकली डिराइव करते जाएँगे। बराबर है, बराबर है। Where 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 X bar is equal to average return, X is equal to individual return of different years.
And N is equal to number of years. Sanjeev, standard deviation भी मिलेगा सर आगे तू पूछ रहा है, आंसर इज यस, बट वो भी कैसे मिलेगा? लॉजिकली। Clear everybody? अरे बोलो ना, बोलते क्यों नहीं? डन? यस। अब सुनो, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, सुनो। अब ये मेरा पास्ट डेटा के बेसिस पे मुझे बता दिया उसने कि भाई क्या है। मैं उसको बोलूँगा ठीक है भाई, पास्ट तो समझ गया बेटा, पास्ट तो समझ गया, बट मुझे पास्ट का देखना है या मुझे कहना इसे फ्यूचर का देखना है? तो मेरा इमीडिएटली नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि यस ये पास्ट काम का है, thank you आपने बताया कि भाई आपका एवरेज आपके थ्रू इतना आएगा, बट मैं तो इन्वेस्ट कर रहा हूँ फ्यूचर के लिए। गाइस मैं तो इन्वेस्ट कर रहा हूँ फ्यूचर के लिए, तो आप मुझे बताओ फ्यूचर में कितना रिटर्न आएगा? तो बोला, तो इमीडिएटली कोई भी यही बोलेगा देखो सर फ्यूचर तो अनसर्टेन है, किसी को नहीं पता है, सत्रह का 170% भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है। तो आप जब भी कोई फ्यूचर प्रिडिक्ट करते हो ना, तो आप वो फ्यूचर के प्रिडिक्शन के साथ एक अपना एस्टिमेशन परसेंटेज लगाते हो कि यार मुझे एएफएम के लेक्चर के बाद लग रहा है कि मुझे ना चांसेस है कि मेरे को 80 प्लस आएगा। तो आपको क्या पूछेगा क्या चांस लग रहा है तेरे को? यार मुझे ना 90% लग रहा है कि मेरे को 80 प्लस तो आएगा ही आएगा यार, समझ रहे हो यार। 10% लग रहा है या 5% लग रहा है यार 90 प्लस भी जा सकता है यार, 5% लग रहा है शायद 60 प्लस ही आए, समझ रहे हो। तो तुमने क्या दिया, एक प्रोबेबिलिटी दिया, चांस दिया कि यार मुझे लग रहा है ऐसा ऐसा मैं करूँगा तो लग रहा है मैं 90% मैं क्लियर हो ही जाऊँगा यार ये बार, ये अटेम्प्ट में, इतना इतना पढ़ाई किया, इतना इतना टेस्ट दिया तो। So whenever there is future, always there will be a chance involved, and chance basically is called as a probability. क्या बोला मैं? प्रोबेबिलिटी। सो आप लोगों को क्या चांस लग रहा है कि आपको 80 प्लस आएगा? प्रोबेबिलिटी। तो फ्यूचर में आएगा जो भी आएगा वो भाई जीरो आएगा, 50 आएगा, 80 आएगा, 100 आएगा, only you and your preparation knows. But, but अभी आप क्या देना चालू करोगे? चांस। वैसे ये जो portfolio manager है वो आएगा और बोलेगा सर आप मेरे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो, चांसेस है कि आपको इतना आएगा, ये चांसेस है। So that basically is called as return. ये देखो ये क्या था पता है? Return based on past data. The next is called as expected return. जो नेक्स्ट वाला है is called as expected return. But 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 यहाँ पे यहाँ पे correct, based on future data, based on future data. समझ में आया? बराबर है। एंड ऑलवेज रिमेंबर, फ्यूचर कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है, सब अपना एक एस्टिमेशन परसेंटेज देते हैं। सो फ्यूचर याद रखना ऑलवेज बेस्ड ऑन चांस या प्रोबेबिलिटी, बेस्ड ऑन चांस या प्रोबेबिलिटी। समझ में आई बात? बराबर है। तो अब, अब, अब सपोज अच्छा ही, अभी अब वो क्या बोलेगा पता है, जो <coughs> आ, अभी जैसे फॉर एग्जांपल तुम लोग को मैंने बोला कि सुनो, हल्दी में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं लोग, धनिया में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, है? भिंडी पसंद है, भिंडी, भिंडी में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं लोग, कमोडिटीज। तो ऑल ऑफ दिस, हल्दी, धनिया, भिंडी, आलू, पालक, सर सब्जी बेचने जा रहे हो क्या? तो all of that is dependent on one, is dependent on rains. तो आप अगर किसी को बोलोगे कि सुन एग्री कमोडिटीज में इन्वेस्ट कर, तो बोलेगा क्या रिटर्न मिलेगा? देख अगर रेन्स अच्छी रही तो 20% रिटर्न, रेन्स बुरी रही तो 5% रिटर्न। तो आप क्या दे रहे हो? एक प्रोबेबिलिटी दे रहे हो। वैसे ही अगर आपको कोई पूछे कि भाई ये ये कंपनीज में इन्वेस्ट करूँ रिटर्न मिलेगा क्या, तो आप बोलोगे देख अगर इकोनॉमी अच्छी रही, इंडिया शाइनिंग रहा, अच्छा रहा सब, देन इन दैट केस अपने को बीस टका रिटर्न भी मिल सकता है। बट देख सच्ची सच्ची बोलूँगा उसका प्रोबेबिलिटी है खाली 50%। अच्छा, बट अगर, अगर, अगर से मीडियम इकोनॉमी रही, <clears throat> सुनो ना, सपोज अगर मीडियम इकोनॉमी रही तो भी 12% रिटर्न तो मिलेगा ही मिलेगा, बट उसका 30% का चांस है। और अगर इकोनॉमी एकदम ही बुरी रही कि भाई you know government doesn't perform well और the rains are not good और कुछ, अ, अनवांटेड हादसा हो जाए, देन इन दैट केस यार बैड इकोनॉमी अगर रहा उसका भी चांसेस है अप्रोक्सीमेटली 20%।
समझ रहे हो तुम लोग एवरीबॉडी? अब ऐसे सिचुएशन में आप क्या रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो? देखो अब कुछ भी हो सकता है, इकोनॉमी अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जो भी होगा आपको अब इसके बेसिस पे एक एक्सपेक्टेशन क्या आ रहा है, कितना आपको रिटर्न मिल सकता है, सोच समझ के बताओ थोड़ा, दो मिनट लेके सोच समझ के बताना, दो मिनट लेके सोच समझ के बताना। <clears throat> कोई बोल रहा है 14.8, कोई बोल रहा है वेटेड एवरेज, कोई बोलता है <clears throat> 5। चलो अब मैं आपको बताता हूँ क्या है। सो देखो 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 देखो, गुड इकोनॉमी होगा उसका चांसेस क्या है 50%, अगर वो हुआ तो 20% रिटर्न मिल सकता है। तो कहना इससे 20% रिटर्न आने का चांसेस कितना है सर? 50% इक्वल टू 10%। What is your expected return? अगर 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 मीडियम इकोनॉमी हुआ तो, तो, तो भाई तो फिर हमारे को लग रहा है 12% रिटर्न आएगा, क्या चांसेस है सर? 30%। सर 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 अगर इतना हुआ तो खाली 6% रिटर्न आएगा, जिसका चांसेस है 20%, सर 1.2 अप्रॉक्स। अब इतना रिटर्न का एक्सपेक्टेशन तो है ही है। This is called as X bar या expected return which works out to 13, 14, 14.8%। हे समझ गए? ये एवरेज नहीं, वेटेड एवरेज जैसा काइंड ऑफ बोल सकते हो तुम लोग। अरे इसका फॉर्मूला क्या बनेगा? ये 14.8 तो मेरा आ गया, बट इसका फॉर्मूला क्या बनेगा मुझे बताओ ना थोड़ा, प्लीज गाइड करो ना गाइस, गाइस गाइड करो ना, क्या फॉर्मूला बनेगा? बोलो बोलो, टेल टेल। हम्म, हाँ हाँ।
Yes, yes, absolutely correct. And it is, देखो अभी तुम लोग ही कर रहे हो सब यार, मैं क्या घर पे जाऊँ क्या? फॉर्मूला भी तुम लोग ही डिराइव करके दे रहे हो मेरे को यार। Great man, great, you guys are just simply wow, simply superb, simply looking like a wow यार guys. So x bar is equal to क्या? रिटर्न का परसेंटेज मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी का परसेंटेज और उसका समेशन। हे समझ गए? And this is called as future <clears throat> data expected return या एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब वर्ड एक्सपेक्टेड है तो सीधी सी बात है फ्यूचर पे ही बेस्ड होगा। So expected return based on future, समझिए? रिटर्न परसेंटेज इनटू प्रोबेबिलिटी, वो उसका समेशन। तो अपन लोग ने क्या किया, पहले return into probability, return into probability, return into probability किया, फिर उसका समेशन किया। समेशन बाद में, पहले रिटर्न इनटू प्रोबेबिलिटी कर लो, फिर उसका समेशन। हे समझ गए सर? जाओ जाओ, आज तो हम ही काफी है। देखो खाली एक दो फॉर्मूलाज खुद से कर रहे हो, उसमें तुम लोग मुझे ऐसा बोल रहे हो, तो जिस दिन चार्टर्ड बन जाओगे उस दिन मैं समझ सकता हूं तुम लोग मुझे कैसे ट्रीट करने वाले हो। ठीक है, चलेगा, कोई बात नहीं। समेशन एक्स इनटू प्रोबेबिलिटी। चलो चलो डन गाइस, क्लियर है। और एक्स क्या है वो तो अपन लोग ने यहाँ पे लिखा है, वही है रिटर्न का percentage, individual return of different years, that will remain same.
Thank you. चलो डन गाइस। क्या आपको पता चला आपने और एक फॉर्मूला डिराइव कर दिया? जी हाँ, इस बार मैं बोल रहा हूं आपने लास्ट दोनों फॉर्मूला तुमने किया है, एक्सपेक्टेड एंड पास्ट दोनों एक्स बार से। यस। हम्म, चलो सर दिल्ली आ जाओ, पार्टी देते हैं आपको। तो अगर समझो लाइव मैराथन के लिए मैं आया आपके शहर में, तो आप मुझे मिलने आएंगे ना? पक्का? चलो अच्छा, मुझे बताओ अभी तक अपने आज के दिन में कितने फॉर्मूलाज हुए? अगर मैं लिखता हूं कि अपन ने कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया है, सर अपन ने स्टार्ट किया है PORTFOLIO MANAGEMENT। जी सर, इसमें अपन के कितने कौन, वेरी गुड शिखर, तीन फॉर्मूलाज हुए हैं। सबसे पहला फॉर्मूला कौन सा था? कहना इसे रिटर्न्स का फॉर्मूला। दुनिया का कोई भी रिटर्न हो, दो से ज्यादा रिटर्न नहीं दे सकता, एक रेगुलर इनकम, दूसरा capital appreciation. Done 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 done. So पहला फॉर्मूला बना मेरा क्या? P one minus P zero plus income earned upon P zero. <clears throat> ये रिप्रेजेंट करता है आपका कैपिटल अप्रिसिएशन, ये रिप्रेजेंट करता है आपका dividend, you can say interest etcetera. सही है। दूसरा फॉर्मूला क्या पढ़ा आप लोग ने? कैन आई से रिटर्न के दो टाइप हो सकते हैं गाइस, रिटर्न के दो टाइप हो सकते हैं क्या? एक based on past data, based on past data, दूसरा बेस्ड ऑन फ्यूचर डेटा। जो return based on past data होता है उसको प्यार से क्या बोलते हैं बेटा? करेक्ट, उसको बोलते हैं एवरेज रिटर्न। इसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा? समेशन एक्स अपॉन एन। और दूसरा होता है मेरा एक्स बार। एक्स बार में क्या होता है? फ्यूचर डेटा के ऊपर जो रिटर्न आता है वो एक्सपेक्टेड रिटर्न। बेटा वो उसका फॉर्मूला क्या बना था sir? X into probability upon N.
क्या इधर तक सब लोग मेरे साथ हो? क्या ये फॉर्मूला मैंने कराया या आपने खुद से ही किया? सच्ची सच्ची बोलना, मैं आपको बताता हूँ यार, हक से आप लोग सब लोग ने खुद से पूरा किया है यार, क्या बात कर रहे हो। Clap for all, clap for all, good job, good job. चलो इधर तक सब लोग डन हो यारो, इधर तक डन हो यारो, शाबाश, बहुत बढ़िया। फ्यूचर में एन आएगा ना, तो एन ही तो लिखा है। क्या बोल रहे हैं भाई ज्ञान जी? फ्यूचर में अ, नहीं, देखो फ्यूचर वाले में एन से डिवाइड नहीं करना है। अब देखो आप लोग फॉर्मूला को ध्यान से देखोगे ना, तो फ्यूचर वाले में एन से डिवाइड नहीं किया अपन ने। देखो फॉर्मूला को ध्यान से देखो, एक्सपेक्टेड रिटर्न का फॉर्मूला, उधर अपन लोग ने एन से डिवाइड किया ही नहीं है, है ना? समझे क्या? समझ रहे हो, समझ रहे हो? अरुण बोल रहे हैं एक्सपेक्टेड में एन से डिवाइड क्यों होगा? हाँ तो नहीं होगा ना, तो कहाँ किया है भाई? आंखों का चेकअप करो अरुण, कहाँ किया है एन से डिवाइड? तुम लोग को क्या हो गया है यार? ये देखो परिता भी लिख रही है एक्सपेक्टेड पे एन से डिवाइड कैसे होगा। अरे कहाँ किया है यार, देखो जरा, ध्यान दो यार तुम लोग, ध्यान क्या है तुम लोग का? शह, शह। चलो डन, बहुत बढ़िया, very nice guys, keep it up. Okay मैं क्या बोलता हूं, अब नेक्स्ट लेवल पे जाओ, बेसिक लेवल क्लियर कर लिया, नेक्स्ट लेवल पे जाओ, ऐसे ही फॉर्मूला टू फॉर्मूला खेले आ जाओ। अब आ रहा हूं मैं एक, एक बता रहा हूं तुम लोग को एक एग्जांपल। अब रिटर्न तो समझ में आ गया, रिटर्न के साथ उतना ही इंपॉर्टेंट और एक एस्पेक्ट था जो तुम लोग ने बोला था, क्या था वो? लिख के बताओ। रिक्स, रिक्स नहीं रिस्क। चलो आओ उसको समझ देखने की कोशिश करते हैं।
चलो सो नेक्स्ट एग्जांपल पे आता हूं मैं, एंड that is risk. चलो एक क्वेश्चन काइंड ऑफ हो जाएगा, इससे मेरा एक्सप्लेनेशन भी हो जाएगा। आओ सपोज ईयर है, रिटर्न दिया हुआ है 20, 25, 15, 10, 16. So guys maintain decorum please. अब देखो ईयर 1 2 3 4 5 है, रिटर्न 20, 25, 15, 10 एंड 16 है। मेरा पहला क्वेश्चन क्या होगा तुम लोग से कि सर एक्स बार क्या आएगा? तो तुम लोग ने वो ऑलरेडी मुझे बता दिया है, एक्स बार क्या आएगा, इसका अपन लोग ने किया था ना 17.2%। अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना, अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना। देखो जब ये एचडीएफसी वाला मैनेजर मेरे पास आया तो वो एचडीएफसी वाला मैनेजर मेरे को क्या बोला, सर हमारे फर्म में म्यूचुअल फंड में हमारे, अ, इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट करो, सर आपको 17.2% तक एवरेज रिटर्न लाके देंगे। मैं बोला बराबर है, तेरे पास्ट के बेसिस पे तू बराबर बोल रहा है। अब रिटर्न तो मुझे एक्सपेक्टेड है 17.2 जितना वो ले आएगा, बट मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें रिस्क क्या होता है। रिस्क ये होता है इसमें कि जो सोचा है अगर वो रिटर्न, जो सोचा है अगर वो रिटर्न नहीं आया तो, तो क्या होगा। अब ये रिस्क अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है। सर ने बोला है भाई 80 लेकर आना ही है एएफएम में, 80 से कम भी आने का रिस्क है, 80 से ज्यादा आने का भी रिस्क है। ये एक पॉजिटिव रिस्क है, 80 के ऊपर वाला, 80 के नीचे वाला एक नेगेटिव रिस्क है। बेसिकली रिस्क क्या है, जो आपका एक्सपेक्टेशन है उससे अगर कोई चीज डिविएट होगी तो अपन क्या बोलते हैं, यार रिस्क लग रहा है, बराबर की नहीं, बराबर की नहीं। तो आप लोगों से फॉर एग्जाम्पल, अ, एग्जाम में पास होने के लिए चाहिए 50 मार्क्स, ठीक है, और आपका पेपर ओके ओके गया, आपको लग रहा है यार 55 भी आ सकता है, 45 भी आ सकता है, तो आप क्या बोलोगे, यार 50 आए ना आए पता नहीं है, 50 आना चाहिए बट थोड़ा रिस्क लग रहा है। तो कहना इसे रिस्क is जो आपका एक्सपेक्टेशन है या जो होना चाहिए उससे अगर कोई चीज डिविएट होगी, that is basically representing the risk यार एज सच। अरे बोलो हाँ या ना, बोलो ना, बोलते क्यों नहीं? तो अगर यहाँ पे मेरा एक्सपेक्टेशंस है कि भाई 17.2 आएगा रिटर्न, यही है एवरेज एक्सपेक्टेशन, बट रिटर्न आया 20, तो रिस्क क्या है यहाँ पे, कितना डिविएट हुआ है? डिविएट हुआ है कि भाई हम लोग को लगा था 17.2 आएगा, बट ये तो 20 आया है, अच्छी बात है, ये पॉजिटिव डिविएशन हो गया। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस, तो 20 माइनस 17.2 कितना होता है? 2.8। भाई रिस्क का मतलब समझो, फॉर्मूला तो आते जाते रहेगा, दो मिनट में फॉर्मूला तो तुम्हारे दिमाग में घुसा दूँगा, बट रियल लाइफ में रिस्क का मतलब समझो। रिस्क का मतलब एक्सपेक्टेशन से कोई चीज डिविएट होती है उसको कहते हैं, समझ रहे हो, समझ रहे हो, एक्सपेक्टेशन से कोई चीज डिविएट होती है उसको कहते हैं, अब वो पॉजिटिव रिस्क भी हो सकता है, नेगेटिव रिस्क भी हो सकता है करके। समझ रहे, समझ रहे, समझे कि नहीं कोपड़ी? Next next next, minus two point two, minus seven point two, minus one point two. समझ रहे, समझ रहे, समझ रहे आप लोग? यस एवरीबॉडी, समझ में आया इतना? अब ये मैं क्लाइंट को बोलूँगा सर 17.2 रिटर्न आ सकता है, बट आपके इसका रिस्क इतना है। अब ये भी हो सकता है, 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 ये भी हो सकता है। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस, तो कितना रिस्क हुआ जब आप इसका टोटल करेंगे तो 2.8 प्लस 17.8 माइनस 2.2 माइनस 7.2 माइनस 1.2, ये आ जाता है जीरो। तो इसका मतलब क्या, ये कहने का मतलब है कि जीरो आएगा? The answer is no. Mathematically this will always be zero guys, mathematically this will always be zero. इसके लिए फिर स्टैटिस्टिशियंस ने बोला कि यार ये तो मैथमेटिकली हमेशा जीरो आएगा इसका समेशन, तो, तो हम लोग क्या करें, तो इसको क्या हमेशा रिस्क जीरो है? ऑब्वियसली not, risk तो हर चीज में होने ही वाला है। तो उन्होंने बोला ऐसा करो, रिस्क स्क्वायर फाइंड करो, रिस्क स्क्वायर फाइंड करो। तो उन्होंने किया 2.8 स्क्वायर यार एज सच, उन्होंने किया 2.8 स्क्वायर, बोलो कितना, 7.8 स्क्वायर, बोलो कितना, 2.2 माइनस 2.2 स्क्वायर, बोलो कितना, Minus seven point two square, बोलो कितना? Minus one point two square, बोलो कितना, बोलो कितना, बोलो बोलो, tell tell. So can I से ये yes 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 yes, seven point eight four, seven point eight four, sixty point eight four, four point eight four, fifty one point eight four, one point four four. जब आप इसका टोटल करोगे ये आपका रिस्क होगा। बट can I से ये तो रिस्क स्क्वायर है, अपने को क्या चाहिए? अरे बोलो बोलो, टेल टेल। Can I से से कि बॉस ये तो मेरा रिस्क स्क्वायर आया, समेशन रिस्क स्क्वायर आया, कितना? 126.8। मेरे को क्या चाहिए? मेरे को तो रिस्क चाहिए, तो स्क्वायर को स्क्वायर रूट कर दूंगा, can I से मेरे को मेरा रिस्क मिल जाएगा। सो 126.8 का रूट कितना होता है? It is 11.2%, 11.27% is the risk of investing in this mutual fund. क्या आप लोगों को कुछ समझ गुरु एवरीबॉडी? समझ रहे हो? इस रिस्क स्क्वायर को कहते हैं वरायंस। सुनो, ये रिस्क कैसे आया? X minus X bar, but ये x minus x बार का जो समेशन है साला हमेशा जीरो ही हो जाता है, तो उसके लिए हम लोग ने किया स्क्वायर और उसको नाम दिया रिस्क स्क्वायर, जिसका नाम है आज के बाद variance, summation x minus x bar square. But हमारे को x minus x bar square नहीं चाहिए, हमारे को तो चाहिए उसका रूट, तो उसको बोलते हैं standard deviation which is your risk. But वो कैसे आया? X minus x bar the whole square upon n का रूट करके। And this is where you get two more formulas, variance का फॉर्मूला एंड स्टैंडर्ड डिविएशन का फॉर्मूला, डेरिवेशन के साथ, लॉजिक के साथ। ए समझ गुरु? अब मैंने फ्लो में बता दिया, अब वापस से धीरे धीरे भी बताऊंगा, don't worry. Sir वो माइनस के परसेंटेज भी पॉजिटिव हो जाएंगे। अरे मेरे भाई, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है ना यार, इतना बेसिक तो पता होगा ना। अगर नहीं है तो मैथ्स का क्लास का थोड़ा एक्स्ट्रा फीस दे दो, करवा देता हूं। सालो इतना भी नहीं पता है, minus into minus minus two point two square plus four point eight four बन गया ना बेटा।
समझे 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 क्या? आ, मैंने डिवाइड बाय एन नहीं किया है, कर लेते हैं, कर लेते हैं, वो मैं फ्लो में थोड़ा मिस हो गया रहेगा, कर लेते कर लेते कर लेते। ये 126.8 कितनों का आया? डिवाइड बाय एन, तो डिवाइड बाय 5, डिवाइड बाय 5 करो, डिवाइड बाय 5 करते जाओ, बराबर है, होएगा, आएगा आएगा आएगा। जो लॉजिक है वो हमेशा रहेगा ही जिंदा। तो ये कितना आ जाएगा आपका 126.8 डिवाइड बाय 5 का रूट 5.04। अब इसको थोड़ा सिस्टमेटिकली बताता हूं, but that is how the system works. अरे यार लो भाई समेशन लिख दो, भाई समेशन लिख दो, ये लो ये लो ये लो ये लो समेशन लिख दो। लॉजिक समझे क्या रे भाई, लॉजिक समझे क्या मेरे भाई लोग, वो मुझे चाहिए। तो वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डिविएशन का ये फॉर्मूला शायद बचपन में आपने पढ़ा होगा, बट I hope अब आप लॉजिकली उसको लिख पाएंगे। लॉजिकली अब आपको पता चल गया कि रिस्क क्या होता है। सुनो, रिस्क क्या होता है? It is a deviation from average return. Average return कितना है? एक्स बार। अपना रिटर्न कितना है? एक्स। आइडियली तो एक्स माइनस एक्स बार आ जाना चाहिए, बराबर है, बट वैसा नहीं हो रहा है। एक्स माइनस एक्स बार के समेशन से जीरो ही आ रहा है, तो हमने कर दिया उसको स्क्वायर अपॉन एन। अब अपने को ये मिल गया रिस्क स्क्वायर। आज के बाद रिस्क स्क्वायर का नाम क्या हो गया बेटा? वेरिएंस, जिसको हम लोग सिग्मा स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं। दूसरा, अब हमारे को रिस्क स्क्वायर नहीं चाहिए, हमारे को तो सर रिस्क चाहिए। सर रिस्क क्या होगा? रिस्क क्या होगा? इसी का, इसी का अपॉन एन, सर इसी का पूरे का रूट। ये होता है स्टैंडर्ड डिविएशन। सबसे पहले रिस्क क्या होता है? When deviation happens. सो चुपचाप मैं कर सकता था यहां पे, चुपचाप मैं ये खाली x minus x bar summation कर सकता था, बट मैथमेटिकली मैच नहीं होगा। अब रिस्क स्क्वायर से मैं आ गया हूं रिस्क पे रूट करके, रूट करके। तो अपने एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में कैन I से रिस्क स्क्वायर बना 126.8 डिवाइड बाय 5 और रिस्क बना, रिस्क बना 126.8 बाय 5 का स्क्वायर रूट। बोलो ये कितना आया?
ये आ गया 5.04। अच्छा एवरीबॉडी, क्या ये फॉर्मूला ऑटोमेटिकली अब आएगा या रट्टा मारना पड़ेगा? बोलो बोलो, टेल टेल। सो अब 5.04 क्या रिप्रेजेंट करता है कि भाई 17% जो उसने बोला है, या तो अप्रोक्सीमेटली 5% उससे ज्यादा आने का चांस है या उससे उतना कम आने का चांस है। एक रेंज मिल गया तो मेरा माइंड मुझे पता है कि रिस्क रिटर्न को कैसे बैलेंस करना है। क्या फॉर्मूला का डेरिवेशन समझा? क्या ये फॉर्मूला सुना था आपने? शायद सुना होगा। क्या डेरिवेशन सुना होगा? शायद सुना हो, शायद ना ही सुना हो। बट अब आपको I hope एक एक चीज लॉजिकली सोच के you will be able to write it without even now looking at the formulas at all. क्या बात करते हो यार। और, और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये रि-, एक्स माइनस एक्स बार का समेशन क्यों जीरो हो रहा है? क्योंकि एक सेंटर वैल्यू है एक्स बार, बाकी का वो उसके साथ होएगा तो ऑटोमेटिक एडजस्ट होके मैथमेटिकली जीरो ही हो जाएगा। सो, इसके लिए इसका एक मैं नोट भी लिखवा दूँगा। And I hope you are clear. Forgot the formula और forgot the derivation. First is, did you ever know the derivation कि रिस्क होता क्या है? आज के बाद लॉजिकली आपको समझ आएगा रिस्क मतलब क्या, जो मेरा एक्सपेक्टेशंस है उससे अगर कोई चीज डिविएट हो रही है, पॉजिटिव और negative, is called as risk. Simple language में उसको फॉर्मूला के टर्म्स में डाला, बट मैथमेटिकली जीरो आया, स्क्वायर किया, वेरिएंस नाम आ गया, स्क्वायर को रूट किया, स्टैंडर्ड डिविएशन नाम आ गया। क्या बात, क्या बात, क्या बात है। डेरिवेशन नहीं पता था, I hope अब मस्त पता चल गया होगा। गॉट इट एवरीवन? एक ही चीज पूछूँगा, समझियो एवरीबॉडी? चलो लिख लिया तुम लोग ने? 11th with high level discussion, correct. But अब वैसा मत सोचो कि ये स्टैटिस्टिक है, लॉजिकली बता रहा हूँ ना मैं आपको। ये तो लॉजिक को अपन लोग ने नंबर्स में या वेरिएबल्स में कन्वर्ट कर दिया। सो अब वो स्टैटिस्टिक का वाला लोड लेके अपन नहीं पढ़ रहे, अपने को पता है कि ठीक है भाई रिस्क क्या होता है वो अपने को पता है, उस हिसाब से फ्लो में एक अपन लोग ने सेट कर दिया।
सर नोट्स अब भी अपलोड कर दीजिएगा। अरे टेंशन ही मत लो, लेक्चर होने के पहले ही मैं कर दूँगा अपलोड। इधर एक खाली नोट लिख देता हूँ मैं भाई, एक एसके नोट लिख देता हूँ मैं। क्लियर है? चलो एक इसका भी नोट लिखवा देता हूँ, एस के नोट। एस के नोट मतलब थोड़ा हाई लेवल वाली चीज सर ने आज बताई हमारे को, जो हमारे को नहीं पता थी। भाई we need risk, risk is standard deviation, we need risk that is standard deviation. However, we calculate variance because, because summation x minus x bar the whole square will mathematically become 0 for past data. Therefore, first we calculate, first we calculate is x minus x bar square and then do its root. Gotcha, everybody. Perfect. Okay, Manisha ji, we'll check. चलो समझ में आ गया। अच्छा अभी और कितनी देर दे सकते हो तुम लोग मेरे को?
मतलब मैं सम करवाऊं उतना टाइम दोगे कि जाने दो ना, ऐसा हालत है तुम्हारा या क्या सीन है? करते हैं बस सर। अरे यार चलो चलो चलो, अभी मुझे करने दो एक बार, कंप्लीट कंटिन्यू करने दो मुझे। सो फिलहाल मैं क्या सीखा आज सुनो। मैं देखा, मैं देखा कि जो रिस्क है ना, रिस्क ये बेसिकली डिविएशन होता है एवरेज रिटर्न से। अच्छा साला ये तो जीरो हो जाएगा इसका समेशन किया तो। तो ऐसा करते हैं, इसको स्क्वायर करते हैं और फिर इसका समेशन करते हैं। This summation square upon n is my risk. इसमें भी है ना दो बातें होती है, प्लीज लिख लो मेरे साथ। एक बेस्ड ऑन पास्ट डेटा, एक बेस्ड ऑन फ्यूचर डेटा। हाँ, एक बेस्ड ऑन पास्ट डेटा, एक based on future data. Past data में पहले निकालेंगे रिस्क स्क्वायर। हाँ, ये कैसे निकालेंगे रिस्क स्क्वायर? इसको बोलेंगे हम वेरिएंस, जो होगा हमारा summation x minus x bar the whole square upon n. इसके बाद होगा रिस्क, जो होता है हमारा स्टैंडर्ड डिविएशन, जो होता है हमारा रूट ऑफ जो ऊपर लिखा हुआ है उसी का root. Am I right? Future data के हिसाब से भी हो सकता है, यस हो सकता है। तो उस केस में रिस्क स्क्वायर जिसको अपन बोलते हैं वेरिएंस, रिस्क स्क्वायर जिसको हम बोलते हैं variance will be equal to summation, इसमें देख लेना भाई, x minus x bar the whole square into probability, P is equal to probability.
समझ में आया? एंड दूसरा, दूसरा क्या है? खाली रिस्क क्या होगा? It will be standard deviation, जिसको अब मैं एसडी के तरह रिप्रेजेंट करता हूँ, is equal to sum of x minus x bar into probability. ए समझ गड़ू तो फिर कॉपी गड़ू। सर ये एफएम में cap, risk in capital budgeting में आता था। I don't think so, not at all. So future data दिया होगा तो वेरिएंस कैसे निकालना है? X minus x bar the whole square into probability, उसका समेशन, या एंड वो जो आया है उसको ही वेरिएंस में करना है कन्वर्ट। चलो गाइस, इधर तक किसी को कोई डाउट लॉजिकली? यहाँ पे तू बोल रहा है correct, done. Square in SD formula in future, done. चलो ग्रेट है गाइस, ग्रेट है तुम लोग। सो यार फर्स्ट ही लेक्चर में 1 2 3 4 5 6 7, 7 फॉर्मूलाज डन। वाह यार, हैट्स ऑफ करते हैं हम आपको। हाँ यहाँ पे देखो स्क्वायर आएगा, चल डन। सो अब आज क्या सीखा अपन लोग ने? हमने सीखा कि भाई एक होता है वेरिएंस, एक होता है स्टैंडर्ड डिविएशन, जिसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें दो तरह के डेटा होते हैं, पास्ट वाला, फ्यूचर वाला। जो पास्ट वाला है summation x minus x bar the whole square upon n, future वाला summation x minus x bar into p, x bar the whole square into p. चलो अब एक सम करवा दूं, डन। तो फिर एक अच्छे नोट पे सेशन एंड हो जाएगा। डन करेंगे? चलो यस, ये रहा एग्जाम्पल, आप लोगों को ट्राई करना है, फिर मैं करूंगा। X 40 17 minus 6, probability दिया है, मतलब ये पास्ट वाला है या फ्यूचर वाला है? प्रोबेबिलिटी दिया है, मतलब ये पास्ट वाला है कि फ्यूचर वाला है? फ्यूचर वाला है। Your time starts now. पूरा फॉर्मूलाज को मस्त देख देख के करो, कोई घाई नहीं अपने को, ठीक है? चलो giving you all 2 minutes start, फिर मैं ज्वाइन करता हूं तुम्हारे को।
चलो let's start. सो चलो मैं करता हूं पहले। ए एक्स दिया हुआ है 40 17 माइनस 6। सबसे पहला काम इसका टोटल करो 51। अच्छा एक्स बार कैसे निकालना है? Summation of x upon n. 51 upon 3 equal to 17. ये एक्स बार आया, बराबर ना, ये एक्स बार आया। अब x minus x bar the whole square, तो x 40 minus x bar, ये देखो ये x बार इधर 17, 40 माइनस 17 द होल स्क्वायर कितना आता है? 529। करेंगे ना, इंटू पी भी करेंगे बेटा। ये 17 minus 17 square 0 minus 6 minus 17 square 529, कितना है टोटल? 1058।
अब x minus x bar square को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। प्रोबेबिलिटी कितना दिया है? Point two five, point five, point two five. Finally यहाँ पे अपने को मिल जाएगा p into x minus x bar the whole square. तो five twenty nine into point two five, बोलो कितना आता है? One thirty two point two five, zero, one thirty two point two five, total two sixty four point five, two sixty four point five. Variance is equal to 264.5. Standard deviation root of 264.5. ये तो वेरिएंस है ना, का रूट 16.26 आ रहा है। ये ये हे समझ क्या बात है, पहला सम हो गया अपना, बधाई हो। पहला example done and dusted. Thank you for the cooperation guys. चलो अब, अब सुनो सुनो सुनो, पिक्चर बाकी है। Question number 1 from your text book. Everybody, question number 1 from your text book, come on open. ये, ये एक सेकंड, इधर तक किसी को कोई doubt? Question number 1 from your text book. Come on, open question number 1 from your text book. चलो ओपन this.
ओपन करो, किया? शायद मेरी बुक में, मेरा पास है ना पुराना ये है एडिशन है, तो मेरे उसमें शायद ये चेंज नहीं है, तुम लोग के उसमें है तो चेंज कर लेना। सर मेरा एक डाउट है, बोलिए ज्ञान प्रकाश जी, फटाफट फटाफट डाउट बोलो, फिर हमारे को जाना भी तो है। हम्म, ए उसने एक अच्छा क्वेश्चन पूछा। सो मैंने क्या किया है पता है क्या? देखो, एक्स बार को फाइंड करने के दो तरीके हैं, एक बेस्ड ऑन पास्ट डेटा, दूसरा X bar based on future data. जो पास्ट डेटा है उसमें अपन क्या करते हैं पता है क्या? एक्स बार कैसे फाइंड करते हैं? 40 plus 17 minus 6 divide by number of years, 51 upon 3 equal to 17। But जो फ्यूचर है उसमें अपन लोग कैसे फाइंड करते हैं? So, X bar based on future data कैसे फाइंड होगा? X bar based on future data कैसे फाइंड होगा? It will be X bar based on हाँ X into probability. So 40 into 25, 40 into 0.25 plus 17 into 0.5 plus minus 6 into 0.25. Somebody इसका करो टोटल, तो 40 into 0.25 m plus 17 into 0.5 m plus Six into point two five M minus MRC करता हूं मैं तो ये आता है सेवनटीन। कोइंसिडेंटली ये सेवनटीन था तो ये अपना इधर मैच हो गया। बाकी बंदा बोला सही, ज्ञान प्रकाश और परिता, कि करना इसको ऐसे पड़ेगा भाई, क्योंकि ये प्रोबेबिलिटी वाला है। So x into probability, because ये फ्यूचर डेटा वाला है, तो ये अपन लोग आता है सेवनटीन और लिख देने का from previous page. Done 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 done. और इसका फॉर्मूला भी लिख देंगे अपन, X bar is equal to into probability. Done. Okay Parita ji, तो इसमें सेम ही था तो आई यूज्ड आइदर, बट चलो let's go with the process. Process will always say कि ये जो यहाँ पे लिखा है वो होगा। डन है गाइस, डन है। अब आ रहे अपन लोग last question of the day, max पांच मिनट लगेगा एंड will be done. क्या बात है, अरुण डे बोल रहा है question one done, nice nice बेटा। अदर्स चलो आ जाओ, क्वेश्चन नंबर वन करते हैं। ये मेरे को एक बात बताओ, तुम लोग की बुक में और मेरे बुक में नंबर्स, ये तुम लोग की बुक में ये अपडेटेड है क्या नंबर्स? क्योंकि मेरे पास एक्चुअली मैं ये जो पीडीएफ ओपन किया मेरा पुराना वाला है, तो I don't know तुम लोग के पास है कि नहीं। अब सुनो, गिवन आर द, नहीं है तो ये चेंज कर देना। Given are the likely returns in case of shares of Sun Limited and Moon Limited in various economic condition. सुनो, प्रोबेबिलिटी दिया है तो पास्ट डेटा या फ्यूचर डेटा, हाँ ये लोग के बुक में अपडेटेड है, अच्छी बात है। पास्ट डेटा या फ्यूचर डेटा, ओ बोलो, प्रोबेबिलिटी दिया है तो पास्ट डेटा या फ्यूचर डेटा, सीधी सी बात है, फ्यूचर डेटा। चलो तो फ्यूचर डेटा मतलब अपने पास फ्यूचर डेटा का फॉर्मूला अपने को पता है, यस सर पता है। आ जाओ स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, इधर अपन लोग लिखेंगे, क्वेश्चन का नाम क्या बेटा, Sun Limited and Moon Limited. बस पांच मिनट में को तो ये तुम्हारा, that's it. हाँ गाइस, अच्छा फ्यूचर का दिया हुआ है तो फॉर्मूला क्या है, X bar is equal to summation P into X bar.
P into X, जैसा अपन लोग ने अभी यहाँ पे कैलकुलेट किया था। एन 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 वेरिएंस का फॉर्मूला क्या है? Summation x minus x bar the whole square into probability. N variance का फॉर्मूला क्या है? रूट समेशन समझ डन। प्रोबेबिलिटी देखो अभी मैं आप लोगों को एक बता रहा हूँ कैसे क्या क्या चीजें है और कैसे कैसे करना है। देखो अभी चार ऑप्शंस है, high growth, low growth, stagnation, recession. Probability क्या है? Point three, point four, point two, point one. अच्छा अब देखो रिटर्न दिया है, फिलहाल मैं खाली सन लिमिटेड पे फोकस्ड हूँ, फिलहाल मैं खाली सन लिमिटेड पे फोकस्ड हूँ, फिलहाल मैं खाली सन लिमिटेड पे फोकस्ड हूँ गाइस। तो यहाँ पे देखो मैंने ऊपर खाली सन लिमिटेड लिखा है, तो फिलहाल मैं खाली सन लिमिटेड पे फोकस्ड हूँ। तो सन लिमिटेड का देखो रिटर्न कितना आ रहा है बेटा, return which is x 15, 13, 9, 6। ठीक है, उसके बाद तो अब एक्स बार कैसे कैलकुलेट होगा बोलो ना। एक्स बार का फॉर्मूला क्या है? देखो ऊपर लिखा है एक्स बार कैसे कैलकुलेट होगा बेटा। So formula is X bar क्या होता है? प्रोबेबिलिटी इनटू एक्स का summation, which will be this. तो 15 into this is 4.5, 13 this is 5.2, 1.8, 0.6, total करो 9, 10, 11.12, 12.1। क्या आप लोगों का भी 12.1 आ रहा है एक्स बार? गाइस बोलो ना। और तुम लोग आंसर्स क्यों नहीं दे रहे हो मेरे को जब तुम लोग मेरे आगे हो तो? मेरे से कैलकुलेट करवा रहे हो इधर। चलो फिर एक्स बार हो गया। अब उसके बाद x minus x bar the whole square. So x minus x bar the whole square, ध्यान से, x is 15, x bar is 12.1 का स्क्वायर, का स्क्वायर। सो 15 माइनस 12.1, 8.41 का स्क्वायर। फिर 15, देखो सब में 15 तो लिख ही दो क्योंकि सॉरी 12.1 तो लिख ही दो क्योंकि उसी से माइनस करना है। तो इधर अपन लिख लेते हैं पहले 13 9 6 minus 12.1 square minus 12.1 square minus 12.1 square, 13 minus 12.1 0.81, 9 minus 12.1 9.61, 6 minus 12.1 37.21। समझ रहे हो? अब, अब, अब multiply this by probability. So P into x minus x bar the whole square. कहीं आपका सर तो नहीं चकरा रहा? This multiply by this, ये देखो इधर, डन। सो 8.41 into 0.3, 2.523। फिर हाँ बोलते जाओ, बोलते जाओ, बोलते जाओ। 0.324, 1.922 एंड 3.721 मिल जाता है वेरिएंस।
बोलो कितना आता है? Variance of X Sun Limited 2.523, 0.324, 1.922, 3.721, 8.49। इसी का रूट है स्टैंडर्ड डिविएशन। छुट्टा माफा, पॉइंट इधर उधर थोड़ा बहुत हुआ तो छुट्टा माफ, लोड मत लेना। सर मेरा पॉइंट एट आया, आपका पॉइंट नाइन आया, होता ही रहेगा वो तो, अभी इतना नंबर्स है तो। सो रूट ऑफ 8.49 इक्वल टू, इसका रूट दबाओ, 2.91। ओके ओके ओके, 2.914। कुछ समझा क्या? कि थोड़ा हाई लेवल हो गया फर्स्ट डे पे, इतना सारा नंबर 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 के हो गया, हो जाएगा, अभी अपलोड कर लेंगे तो। हाँ सुनो अभी, सुनो अभी, हाँ ये, ये ध्यान में रखना, वो नंबर चेंज है उधर, तुम लोग की बुक में है तो अच्छी बात है, 10 11 12 14। अब सुनो, होमवर्क क्वेश्चन 1 का मून लिमिटेड, क्वेश्चन 2 होमवर्क, ठीक है? तो प्रैक्टिस मिलेगा, प्रैक्टिस। अच्छा है, हे बोलो रे समझ गड़ू बत्ती गुल। <laughs> कोई बात नहीं, कल जब मैं रिवाइज करवाऊँगा एक एक चीज रिवाइज कराऊँगा। अच्छा इसमें से कोई है जिसको समझा? सिर्फ लिख लो ना उधर, या तो लिख लो उधर समझा, या तो लिख लो नहीं समझा, तो मुझे आइडिया आएगा एक। Just write down if you have understood it's okay, if you have not understood it's absolutely okay. कल मैं वापस से पूरा बताऊँगा, बट थोड़ा थोड़ा कोई है। अच्छा परिजात बोल रही है यस क्लियर, ओके। ज्ञान प्रकाश समझा, अरुण समझा, सौरभ समझा, राहुल समझा, राज समझा, शिखर, शिखर कहाँ पे अटका है, कहाँ पे अटका है? रुक जा रुक जा, थोड़ा थोड़ा नहीं, या तो पूरा मत समझ या पूरा समझ। चला जा जा शिखर, अपन करते हैं वापस से थोड़ा सा। नंबर्स, शरी पौधार समझा, वेरी गुड। नंबर ज्यादा है शिखर, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, देख इधर पहला एग्जाम्पल ये वाला समझा तेरे को, तो x इंटू प्रोबेबिलिटी करते हैं ना तो अपने को फॉर्मूला मिलता है x बार का। तो अपन लोग ने यहाँ पे x बार का निकाला 17, ये भी अपन लोग ने इधर निकाला 17। X माइनस x बार करना है अपने को, ये x है, ये x बार है, सॉरी ये x है, ये x बार है, ये x है, ये x बार है, उसका स्क्वायर कर दिया, मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी किया और उसका टोटल किया तो तेरे को मिल जाता है वेरिएंस इधर पैसा। शंकु जी को समझा, वेरी गुड, बट मैं समझाऊँगा वापस से कल पूरा, you don't have to worry at all. और थोड़ा तू नोट्स भी गो थ्रू करेगा ना शिखर, तू भी आ जाएगा तेरे को। और पिंतुल समझा, वेरी गुड। तो और अगर तेरा कोई स्पेसिफिक डाउट है तो वो पूछ ले, तो वो भी मैं क्लियर कर दूँगा तेरा इधर के इधर ही, डोंट वरी बेटा। चलो अब नोट्स अपलोड करने की बारी आई है। चलो मैं नोट्स अभी का भी अपलोड कर देता हूँ यार, तुम लोग अभी का भी कंफर्म कर लो, गूगल ड्राइव में देखे कि नोट्स मिला कि नहीं, अभी का भी कंफर्म कर लो, बोलो। चलो अच्छा, कौन नहीं समझा वो बताओ। एक शिखर ने अपना बोला भाई नहीं समझा मेरे को, वो बोला है कि नोट्स देख के मैं समझता हूँ, तो कल बता दूँगा। हाँ मैं उसका भी कर देता हूँ। कौन नहीं समझा वो बताओ मुझे। चलो ये वाला नोट्स अपलोड हो चुका है, एमएफ का एक नोट्स बाकी है शायद, वो मैं अपलोड कर देता हूं अभी दो मिनट में, ठीक है। Okay okay okay, time for me to say hasta la vista guys. तो कैसा लगा सेशन? सात फॉर्मूला जो कल अपन पहले रिवाइज करेंगे, डोंट वरी, वो आप लोगों ने ऑलमोस्ट खुद डिराइव किए दिमाग से। ओ Ashraf, oh my god, let me know यार अशरफ कि ऐसा कुछ होता है तो मेरे को एक मैसेज कर देता मेरे भाई, नंबर तो है तेरे पास मेरा। और आंसर दिया कर, आंसर दिया कर। Great session, super session, awesome, thank you, hasta la vista.
चलो नोट्स अपलोड हो चुके हैं, तुम लोग देख लो। अच्छा म्यूचुअल फंड का भी अपलोड हो चुका है भाई। सो म्यूचुअल फंड का जो बाकी था वो भी अपलोड हो चुका है बेटा। बाय देवेश। देवेश तू आंसर क्यों नहीं देता है? सक्सेना जी आंसर क्यों नहीं देते? होमवर्क क्वेश्चन वन का मून वाला पार्ट, क्वेश्चन टू का क्वेश्चन टू पूरा। मनीषा जैन डे एट हो गया भाई तेरा। और कुछ, और कुछ कर सकता है ये नाचीज? चलो डन, बस इतना करके आ जाना। कल मिलते हैं with a lot of more things. कल लेवल और बढ़ेगा और मजा आएगा, तो होमवर्क करके आना, कुछ नहीं तो रिवाइज करके आना, मैं भी करवाऊंगा, तुम भी करोगे और स्ट्रांग हो जाओगे। चलो take care, keep smiling, thank you so much, bye bye. चलो बाय बाय।